नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम complete physical education को यहां पर देखने वाल है और इस complete लिंक है वो भी आपको description मिल जाएगा तो वहां पर इसको चेक कर ले जाएगा तो आज के इस वीडियो के अंदर हम cbsc के लेटेश सिलेबस के साफ से चैप्टर को कवर करने वाले हैं और साथ यहां पर मैं आपको बहुत सब्सक्राइब बताऊंगा जिससे आपके मस्त वाली यह वीडियो को नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्पित और आज से हम फिजिकल एडुकेशन की क्लास 11 की फॉर्स युनिट को यह पर स्टार्ट करने वाले जिसका नाम है चैंजिंग ट्रेंड ट्रेंड करियर इन फिजिकल एडुकेशन तो दोस्तों देखते रहे हैं तो आज तो आप दूसरों से 5 मांक्स जादा ला पाएंगे यह जो कमप्लीट नोट्स तो आपको मिलेंगे इसे ही तो डिस्क्रिप्शन में आप लिंक्स देख लीजे का तो वहां से आपको इसके फ्री नोट्स मिल जाएंगे और लेटेशन के सिलेबस कर बात करें तो फॉर् आपके लिए हो जाएगा तो सबसे पहले अगर हम देखते हैं यह सब्जेक्ट आकिर है क्या फिजिकल एडुकेशन तो फिजिकल एडुकेशन दो सब्सक्राइब कर बना हुआ है फिजिकल प्लस एडुकेशन फिजिकल मतलब होता है किसी के बदल देना है इसको फिजिकल एडुकेशन का काम होता है ओरॉर All shatter से स्टार्ट होती है जर्मनी तो सब्सक्राइब कर दना है तोWelcome देखें तो जो modern physical education है यह 18 से स्टार्ट होती है जर्मनी में और physical education को तब से integral part of school curriculum बना दिया जाता है बहुत सारे इसे लोग हैं जिनोंने physical education को define किया कहीं बार exam में MCQ की माध्यम से पूछ लिया जाता है जैसे चाल से बुचर जो कि आपको मानुबाओ यहां पर देख रहे हैं तो जो चाल से बुचर हैं उन्होंने physical education की definition दी है कि physical education एक integral part होता है किसी भी education process का और यह तीन-चार तरीके के development करता है जैसे physical mental emotional तो जहां पर भी इस प्रकार की definition आप से पूछी जाए कि integral पार्ट तो वहां पर आप चाल से बुचर का नाम मार्क करके आ जाईएगा इसके बाद और कुछ definition से जैसे जे बी नैशनिक definition दी है कि physical education एक ऐसा phase है education का जो कि डील करता है big muscle activities से तो इसका keyword है big muscle activities आपको याद नहीं रखनी बस थोड़ा से keyword रखना है यह पूछ ले तो आप वहां पर answer कर पाए तर इसके बाद आगे बढ़ते हैं जैसे कैसी डीन एक definition दी थी कि physical education एक सम है जितने भी changes होते हैं किसी भी इंडियूजल में by experience centering motor activity motor activity मतलब एक basic moments का development किसी भी इंडियूजल में जैसे लिखना ball को catch करना चलना दोड़ना तो इन basic moments के सम को ही आप पर physical education बोला गया है महीं पर विल्लियम्स नाम के एक व्यक्ति ने बोला है कि एक मैं की physical activity का सम physical education होता है तो आप थोड़े से कीवर्ड चाहर रखना जो green मैंने आपर highlight कर रहे हैं वहीं से आप mcq को आराम से मार्क कर पाएंगे तर इसके बात अगर हम first topic पर चलते हैं जो कि concept aim and objective तो physical education का जैसे मैं आपको बताएं कि ultimate aim है और वो है all-round development किसी भी इंडियूज्यल का तैने इसके विरियस objectives हैं जिसको हम detail में भी देखेंगे जैसे आपका जाएगा physical mental emotional spiritual याना socially सारे objectives हैं आपर रहते हैं so all-round development यह इसका aim है और objectives यह 5 हैं अगर अब हम physical education के concept को देखें तो इस concept का जो उत्पत्ती है वो हुई है Greece से तो Greece के अंदर सबसे पहले जो ancient scholars थे जैसे Plato, Aristotle, Socrates इन्हों नहीं यहाँ पर advocate किया था physical fitness की जरूरत को कि सभी को एकदम physically fit होना चाहिए क्योंकि अगर आप physical fitness नहीं रहेंगे तो फिर आप दूसरी activities में भी एक्जेल नहीं कर पाएंगे तो physical fitness को derived किया गया है मतलब इस physical education को इस physical fitness के concept से derived किया गया है जहां पर अगर हर एक individual in physical activities को perform करेगा तो दिन भर उसके body के अंदर energy रहेगी और fatigue की condition उसको नहीं आएगी ना मतलब थकान उसको नहीं feel होगी then physical education जैसे हमने आगे भी पढ़ाएं कि एक integral part है हमारी education का और इसलिए आप आज कल स्कूल में देखते होंगे कि game spirit आपको मिलते हैं और हम class 11 12 में physical education पढ़ रहे हैं अभी नई आपका जो organs हैं उसका shape size यह सब भी एकदम perfect रहता है efficient रहता है mental development भाई साब आजकल का stress भारा environment है उससे आपको overcome करने में मदद करता है physical education और एकदम concentration और alertness हमेशा आपके body में बनी रहती है इसके बाद आजाता है social development तो यार हम एक society में रहते हैं और society में बाकी लोगों के साथ bonding करना बहुत जदा important रहता है तो जब हम physical activities करते हैं जैसे हम सुपे cycling करते हैं running jogging क्रिकेट कहलते हैं दोस्तों के साथ तो इससे क्या होता है अगर उसके अंदर emotions नहीं रहेंगे तो वह माना भी नहीं कहलाएगा तो हसना रोना एक तुम से बहुत ज़्यादा कुछ हो जाना तो इस सब emotions है और यह सब emotions का development भी होता है physical education में जैसे आपने देखा हो गया इंडिया पाकिस्तन का मेंच है पिल्कुल कितने emotional हो हो जाते हम चीज़ों को देखे रहे यार इंडिया हार का यह इंडिया चीद गई है ना तो विल्कुल emotional हम हो जाते हैं और emotional development भी करवाता है physical education तो इसके बाद spiritual development है यह spiritual मतलब ऐसा है नहीं पुजारी बन जाना इस spiritual का मतलब होता है कि एकदम positive mindset रखना और एकदम peaceful mind रखना तो यह हम attain कर पाएंगे physical education के तुरू अब क्या-क्या trends में बदलाव आ रहे हैं भाई-साब मतलब 1800 से modern physical education इस्टार्ट हुआ उसके पहले Greece में सब्सक्राइब करें तो क्या नहीं चीज़ने आपको देखने को मिल रही है तो यार देखो पहले तो गली कुछों में आप खेल खेल लेते थे लेकिन आजकल एकदम proper playing surface को use किया जाता है और यह बहुत important factor भी है किसी भी player की performance को boost करने के लिए जैसा अगर आप एकदम plain ground पर match खेलोगे तो भाई वो match खेलने का ही मजा ही अलग रहेगा और एक player अपनी skills को और properly utilize कर पाएगा और आजकल तो भाई सब यह artificial turf का जमाना आ गया है जहां पर आप जितने भी cricket grounds देखते हैं football grounds, hockey के मैदान सब में artificial turf का use किया जाता है जैसे एक धम plain ground आपको देखने को मिलता है कुछ uber खावर देखने को नहीं मिलता है इससे किसी भी खिलाडी की efficiency उसकी speed उसकी strength उसकी flexibility सब पर बहुत जाता फरक परता है और अपनी skills पर वो पूरा ध्यान दे पाता है तरन second आ जाता है wearable gears and sports equipment जैसे आप देखेंगे smart watches है न तरन उसके बात और भी बहुत सरे gears and sports equipment से जो कि खेल के स्तर को एक और उपर level ले जाते हैं जैसे पहले cricket में helmets का, gloves का, pads का इनका इस्तमाल नहीं किया जाता था तो यहार बहुत समल के खेलना पड़ता था किसी batsman को है उसको सबसे ज्यादा टेंचन तो यह रहती कि मैं आज safely घर जा पाऊंगा यह फिर नहीं जा पाऊंगा लेकिन जब से wearable gears आ चुके हैं आज कल आप देखते होंगे कितना फास्ट पेस हो चुका है पहले के जमाने में तो लोग सोच भी नहीं सकते थी कि 20 और में 200 बन जाएंगे लेकिन आज बन रहे हैं तो यह जो वियरेबल गीर से बहुत ज़्यादा का इड्वांस्मेंटिंग टेकनोलोजी का एक उधारन आप बोल सकते हैं और इन्होंने गेम के स्थर को बढ़ा दिया है तेन एक एग्जामपल आप लिख सकते हो जैसे यह इन्फो मोशन स्पोर्ट्स है ना तो इन्फो मोशन स्पोर्ट्स ने कैसी बास्केटबॉल बना इसके बाद जो इसमार्ट स्पोर्ट्स कियर हैं वह एक बेटर सेफ्टी स्टेंडर भी प्रवाइट करते हैं जैसे आप को देख सकते हैं मैं इन्होंने पढ़न रखिये और इससे डेफिनितली एक अपर लेवल ऑफ सेफ्टी इनको प्रवाइड हो रही है तर इसके बाद क्रिकेट के मैच को देखते हैं तो अलग-अलग एंगल से मैच को देख पाते हैं 3D में मैच को देख पाते हैं तो यह सब पॉसिबल हो चुका है टेक्नोलोजिकल एडवांसमेंट के कारण इससे प्लेयर्स को भी फायदा है कोज को भी फायदा है सभी को फायदा है ठीक है इसके बाद protective gear, helmet, pad, gloves, यह सब भी आज यूस किया जाते हैं, जिससे safety के standard को ensure किया जाता है, तो क्या-क्या career options है, अगर आप अभी class 11 में physical पढ़ रहे हैं, फिर आगे 12 में पढ़ेंगे, तो क्या-क्या आपके पास options अगर आप चाहते हैं, वैसा मैं physical में आगे बढ़ना चाहता हूं, तो 1990 से पहले अपर्चुन नहीं थी, क्योंकि खेल के शेतर में ज्यादा नहीं दिया जाता था, यहां पर आपको ज्यादा salary भी मिलती है, तो इस table को आप यूज कर सकते हो, अपनी exam में के teaching में कहां-कहां आपके पास scope है, training में कहां-का scope है, health fitness sector में आप जाते हैं, तो आप psychologist, nutritionist, जिम में trainer, यह सब बन सकते हैं, performance sector में जाते हो, तो बाई सबसे ज़्यादा पैसे ही पर मिलता है, मतलब एक professional खिलाडी बन जाना, जैसे विराट कोली एक professional प्लेयर है, तेन उसके बाद planning officer बनना है, सरकारी महकमे में चले जाना, फिर recreation sports manager बन जाना, मीडिया शक्तर में आप जाओगे तो आप पत्रकार बन सकते हो, आप किसी किताब के author बन सकते हो, आप आज तक पर जाकर anchoring कर सकते हो है ना, टीवी, मतलब जो भी खेल के शेतर की खबरें, उनको लोगों तक सुना सकते हो, sports industry में जा सकते हो, तो इतने सारे आपके पास options देखने को मिलते हैं, तो यार अगला topic है अपने पास खेलो इंडिया प्रोग्राम, तो यार खेल की जो importance है, उसको हमारे जो प्रधान मंत्री जी है, उन्होंने समझा, और खेलो इंडिया प्रोग्राम की starting उन्होंने की, तो जो खेलो इंडिया प्रोग्राम है, इसको 2018 में 31 जनवरी को नरेंद मोधी जी ने दिल्ली के stadium से इसको start किया, और खेलो इंडिया जो प्रोग्राम है, सबसे पहले जो प्रोग्राम से दिल्ली में आजवित किया गया थे, 31 जनवरी से लेकर 8 परवरी तक, और इसमें अंडर 17 के अथलीट्स ने पार्टिसिपेट किया, बहुत सारे disciplines of the game, जैसे आपका table tennis, badminton, बहुत सारे games को यहां पर रखा गया, तो यार, अब यह वाला diagram आप जरूर से बना के आना, एक्जाम में, यह सारे objectives है, खेलो इंडिया प्रोग्राम के, जो कि सीधे में है, खेलो इंडिया की website से निकाले है, यह जैसे play field का development, community coaching, state level पे खेलो इंडिया के centers बनाना, then annual sports competition organize करना, talent का सर्च करना, then उसके बाद जो अभी existing infrastructure है, उसको और upgrade करना, national, regional level पे academies create करना, school children को physical fitness का महत्व बताना, women को sports में शामिल करना, then sports amongst disabled, जो दिव्यांग जन है, उनके लिए भी sports को friendly बनाना, then peace and development के लिए sports को यहां पर use करना, जैसे भारत पाकिस्तान का match होता है, तो क्या है, खिलाड़ी एक शान्ती का पतीक रहते हैं वहाँ पे, then promotion करना, rural, indigenous, tribal games का, जो आदिवासी लोग जो game खेलते हैं, जो गाउं में खेल के ले जाते हैं, उनको भी प्रचार करना, उनको national level पर लाना, so यह सब objectives है, तो इसके बाद अगर हम आगे बढ़े, तो खेलो इंडिया प्रोग्रम 2018 से start हुआ, ministry of youth affairs and sports के अंदर यह आता है, और various इसकी venues यह रही हैं आज तक, 2018 में दिल्ली, 19 में पूने, 20 में गोहाटी, 21 में हरियाना और बाविस्वा जो अभी होने वाला है, वो भोपाल मध्यपरदेश में होगा, इसके बाद, fit India moment पी आपके syllabus का इससा है, जिसको हमारे माननी प्रधान मंतरी जी नहीं, 29th of August 2019 को start किया था, और इसका मतलब main aim था, behavioral change लाना, लोगों के अंदर, fitness के पती एक जागरुपता, create करना, various इसके objectives हैं, जैसे fitness को एकदम fun और free बना देना, spread करना, awareness, indigenous मतलब जो आपके भारत के local sports से उनको promote करना, उनको encourage करना, और हर एक school, college, university, पंचायद, गाउं-गाउं तक fitness को पहुंचाना, बढ़ते हैं, हम आगे और कुछ कमाल के questions को मिया पर देख लेते हैं, foundation जो physical education का उसको ले किया गया था, ग्रीस के अंदर, तेन, क्या इसमें सो objective नहीं है, physical education का technical development, क्योंकि बाकी तुमने पढ़े हैं, career option through physical education, कहां का पर career options है, इन सारी जगे पर, all of these, fit India moment start हुआ था कब, August 2019 के अंदर, तेन, world cup भारत ने कब host किया था, तो 2011 में host भी कहा था और जीता भी था, तेन, physical education, sum of changes है, तो यह अपनोंने देखी थी, यह definition है, कैसी डी की है, वहीं पर यह जो motor, physical education, sum of means, physical activity selected, इस रुखाई, यह Williams की definition है, कितने objectives है, physical education में, तो total 5 objectives है, तेन, इसके बाद, aim होता है, physical education का all-round development option D, रिपोर्टर के लिए क्या quality requirement रहती है, excellent speaking skills उसके होनी चाहिए, तेन, physical education का aim होता है, इसमें, जो physical education is to improve the physique by the activities, physical activities करके, आप अपनी physique, अपनी body को develop कर सकते हैं, exercise important है, सभी के लिए everyone, तेन, physical education, build करता है, आपके अंदर, एक cooperation की भावना, word physical education को use किया जाता है, to describe moments of the body, then इसके बाद आजाता है, physical education create करता है, coordination between the mind and the body, कुछ important questions अब हम देख लेते हैं, aim physical education को all-round development होता है, sports generalism मतलब ऐसे physical education teachers, जो कि जिनके पास communication के skills है, है ना, और वो यहाँ या तो oral way में, या written way में, field of sports के बारे में, लोगों तक जानकरी पहुचाते हैं, adaptive physical education क्या होता है, जहाँ पर हम disabled लोगों को भी encourage करते हैं, participate करने के लिए sports में, एक practice question आपके लिए, आपको comment box से बताना है, कि खेलो इंडिया कभी start हुआ था, तीन माक्स का अगर हम question देखें, तो आपको short term long term courses बताना है, जो कि पी में available रहते हैं, तो short term courses की बात करें, तो diploma, certificate courses, long term courses की बात करें, तो आप bachelor of arts कर सकते हैं, पी में master of arts कर सकते हैं, फिल कर सकते हैं, तो इसके बाद sports journalism क्या होता है, अभी हमने आगे देखा ही है, तो इसके बाद health related careers कौन-कौन से, यह आपको बताना है, यहना इसके answers आपको मिल जाएंगे, आप पर physical education के 5 objectives उसको explain करना है, तो इसके बात करें हैं, तो यहाँ पर short note on the following, book publishing and sports photography, तो इन दोनों के भी answers आपको यहाँ पर से, बिल जाएंगे, नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अरपित, और आज के इस वीडियो के इंदर हम physical education की second unit, ओलिम्पिजम को पढ़ने वाल है, तो दोस्ता देखते हैं इस वी और modern Olympics क्या है, तो इसके बाद हमें देखना है, olympism का concept क्या है, फिर हम देखेंगे various olympic symbols, जैसे olympic flag, olympic का moto, anthem, तो इसके बाद हम olympic का moment देखेंगे, उसका structure देखेंगे, IOC, NOC, IFSA सब क्या है, और सारी चीजों को हम बहुत इच्छे से देखने माले है, तो आई स्टार की गई है, तो अगर हम olympics की history देखें, तो जो ancient olympics है, वो Greek god Zeus के honor में यहाँ पर आईजित के जाते थे, और यह जो आयोजन होता था, वो city of Athens में, Greece में हुआ करता था, Greece country का नाम है, और Athens City का नाम है, 776 BC, BC मतलब होता है before Christ, मतलब जैसे अभी जो 2022 चल रहा है, वो है AD, after anodom Christ के जन्म के बाद, तो 2022 plus 776, इतने साल पहले यह ancient olympic, आयजित किया जाता था, और यह basically उस time पर religious festival था, जैसे आज के टाइम पर आप देखते ना, कुम्ब मिला होता है, तो ऐसे उस time पर यह olympics हुआ करते थे, so यह जो olympics है, जो आज हम देख रहे है, modern olympics, उसका revival किया ह की बैरौविडी-कूरटिन ने, इन सक्ष की आपको जो photo है, वो यहाँ पर screen लिख रही है, इनको father of olympics के नाम से जाना जाता है, तो यह कई बार exam में आता है कि father of olympics के नाम से किसको जाना जाता है, तो बれण बैर्डिडी-कूरटिन को जाना जाता है, और इनी के hardware के जिसमें नीरद चोपड़ा ने गोल्ड जीता था एथलेटिक्स के इवेंट में वह इवेंट कुन सा था वह आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताना और जो जयुलिन का थो था वह कितना मीटर का था वह आप चाहिए तो पर आगे इंचेंट ओलंपिक्स पर हम एक और नदाले तो ग्रींगोड जीजूस के अब्यटो पूलम्पया हैं उन्हों इक मंदिर बनाया और उस मंदिर आसपासी वहां पर इस तरह के गेमस का एजन किया जाता था हर्कूलस जो की संère का जीजस का उन्होंने जीजूस का उन्होंने यहां पर इसको थो स्टार्ड किया था तो किस ने स्टार्ड किया था हर्कूलिस नहीं किया था और अपने पिता के ओनर IIipper बें तूर्ड से ओलंपिया के अंदर और हर चार साल बाद इन गेंजें उस टाइम पर भी किया जाता था लेकिन फिर को तूड दिया गया रोमन एंपरर थियो डियूसस के दवारा 394 एडी के अंदर इन्हों ने यह मॉडन मतलब जो एंचेंट उलम्पिक से उसकी प्रथा को बंद कर दिया था मॉडन ओलम्पिक की बात करें तो पियरे बेराउन पियरेडी कुबर्टिन ने इनको वापिस से यहां पर जीवित किया इनका जन्मा 1862 में कि इतालियन फैमिली में हुआ था बाद में आकर फ्रांस में बस गए थे और इन्हो का हल निकालना है सभी नेशन्स को में एक प्लेटफॉर्म पर एक पोडियम पर लाना पड़ेगा और यह काम सबसे बहतर तरीके से किया जा सकता है गेम्स की माति हमसे तो फिर इन्हों ने बहुत सारे कंट्रीज को एक साथ लाए और नाइंट 1893 में एक मीटिंग रखी और 9 कंट्रीज ने पहले ओलंपिक्स में पार्टिसपेट किया एथेंस ग्रीस में फिर उसके बाद नेक्स्ट ओलंपिक्स है वो परिस में हुए 1900 में जहां पर धीरे-धीरे-धीरे संख्या बढ़ती गई 2016 रियोडी जिनवरी के ओलंपिक्स में 206 कंट्रीज ने पार्टिसपेट किया जो कि एक बहुत ही बड़ी बात है तैन इसके बाद तीन बार यह जो ओलंपिक्स है वो नहीं हुए थे वर्ल्ड वार्स के कारण वर्ल वार वन के टाइम पे 1916 में ओलंपिक नहीं हुआ और 1940 1944 में आजित नहीं हो पाया विकाउज वर्ल्ड वार सेकिंड इसके बाद ओलंपिजम क्या होता है इसको हम देख लेते तो ओलंपिजम बेसिकली एक फिलोसफी है ओलंपिक गेम्स की ओलंपिजम से हम चाहते हैं कि हम एक ऐसा कल्चर यहां पर क्रियेट करें कि जहां पर इं साथ मिल जाएंगे यूनिती जो यूनिटी है उसमें यहां पर क्या होती में पावर रहती है एक कहानी आपने सुनी होगी माच इसकी एक तिल्ली तूड़ जाती बहुत सारी तिल्ली नहीं तूट पाती है तो बिल्कुल यार वही कंसेप्ट ओलंपिजम का जहां पर हम इं कार है fundamental rights and right to life तो इस परकार से right to sports भी यह हमारा human right है और हर एक individual को यहां पर sports खेलने की आजादी होनी चाहिए बिना किसी discrimination के on the basis of caste, creed या religion तैन उसके बाद यहां पर इस olympism के अगर हम spirit को देखें तो यहां पर mutual understanding की बात की जाती है और friendship, solidarity, fair play यह सब olympic values हैं को हम आगे पढ़ेंगे भी सही तो इन सभी को यहां पर प्रीच किया जाता है आगे अगर हम बढ़ते हैं तो क्या objective यार olympics के क्यों इसको एजित किया जाता है तो olympic को एजित किया जाता है यहां पर से कायम होती है और discrimination खतम होता है और सभी लोग corporate यहां पर करते हैं तो cooperation को भी प्रमोट करता है चार olympics value इनको बिलकुल याद रखेगा एक्जाम में direct प्रशना आता है कि olympic values पर comment करे friendship मतलब वही कि जब इतने सारे देश एक platform पर आएंगे तो बिलकुल महां पर से दोस्तिया होंगी solidarity तो सभी लोगों के बीच में एक एकता का भाव पैदा होगा fair play क्योंकि olympics में आपने देखा होगा जनरली कहीं कोई cheating पार्श लेट यह सब नहीं होती है और definitely यह sportsman spirit को भी यहां पर strong करता है then discrimination से आपको freedom है पर मिलती है then olympic symbols की बात करें तो सबसे olympic flag जिसको design किया था पेरे डी बेरॉंड ये कुबर्टीन ने and 1913 में ये कामनों ने किया था इसके अंदर एक milky white background रहता है जिसमें पांच रिंग्स रहती जो कि इंटलॉग रहती जैसा आपको diagram में दिख रहा है रिंग सिंबलाइज करता है यहां पर union of five continents और वैसे साथ for Europe black for Africa red for America yellow for Asia and green for Australia इसको भी आप याद रखेगा तो यह आपको flag देखने को मिल रहा है 1913 में डिजाइन कर ले गया था लेकिन 1920 में यहां पर पहली बार इसको यूस किया गया है ना क्योंकि 1916 Olympics हुआ ही नहीं थे तो एंट वर Belgium में इसको पहली बार यूस किया गया अब आत सबसे पहले ओलम्पिक फ्लेम के concept को इंट्रिद्यूस किया गया था 1928 के गेम्स में जो की एंस्टर्डम नेदरलेंड्स में हुए थे एंड इस फ्लेम को यहां पर यूस किया जाता है यह सिंबलाइज करती है लाइट ऑफ स्परेट नॉलेज और लाइफ तैन इस ओलम्प विलेज ऑफ ग्रीस में तो जहां से ओलम्पिक की स्टार्टिंग हुए महीं पर इसको जलाया जाता है फिर इसको वेरियस कंट्रीज में घुमाया जाता है यह ना ओपनिंग सरिमनी में भी यह वाले आपको देखने को मिलते हैं फिर लास्ट में जैसे गेम्स कतम हो जाते ह को एक्स्टिंग्यूश कर दिया जाता है बुजा दिया जाता है अब आता है एकला ओलम्पिक मोटो तो ओलम्पिक मोटो क्या है तीन शब्दों से मिलकर यह बना है जिसको अगर हम देखें तो इसको प्रपोस किया था बेरॉन पिरडी कुबर्टी ने जो कि फादर प्रपोस के लिए तो पहले आ जाती इंटनाशनल ओलम्पिक कमिटी तो मौडन गीम्स को ओर्गे जाता है कमिटी के द्वारा जिसका है ड्यूटर आपको लूजएच शुर्जरलेंड में देखने को मिलेगा यह यहां पर बिल्कुल जितना भी अपना ओलम्पिक से जहां पर भी होते हैं उनको कंड़क करवाने का काम आयोसी का यह होता है और आयोसी को इस्टैबलिश भी फैरवन पेरेडी को बर्टिन ने किया था 23 जून 1894 में और इसके दो साल बात फिर ओलम्पिक्स का एजन किया गया था इसके पहले चेर्मेन थे देमेट्रियस विकेलास जो की इसके प्रेसिडेंट है और अभी फिलाल इसके 105 एक्टिव मेंबर्स हैं और 32 इसके ओनररी मेंबर्स हैं तेन ऑर्गिनाइज करता है समर और विंटर दोनों ही प्रकार के ओलम्पिक्स यही डिसाइड करता है कि किन डेट्स को ओलम्पिक होंगे किस वेन्यू पे होंगे कौन-कौन से गेम्स होंगे सारा डिसिजन आई ओसी का ही होता है जो आई उसी के इसके फंक्षन क्या है तो ओलम्पिक को ऑर्गिनाइज करवाना इसमूद फ्लू ओफ इवेंट्स को एंशौर करना गाइडलाइन से शुकरना फेर प्ले को एंशौर करना और डोपिंग तो नहीं हो रही है डोपिंग मतलब अपनी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे को ले लेना जिससे पर्फॉर्मेंस बूस्ट हो जाए तो क्या ऐसा तो नहीं कर रहें एक अंफेर एडवांटेज लेनी के लिए तो इसको भी आपर इंशौर किया जाता है तो इसके बाद भारत के अंदर है इंडियन ओलम्पिक एसोसेशन जो कि आयोसी के अंतरगती काम क करती है और इसको 1927 में फाउंड किया गया था सर्दुराब जी टाटा डॉक्टर नोरहन के द्वारा सर्दुराब जी टाटा इसके प्रेसिडेंट बने जबकि जो डॉक्टर नोरहन है वो इसके सेक्रेटरी जनरल बन गए सब्सक्राब जी चाहता थे वह पहले मेंबर बने इंटरनेशनल ओलम्पिक कमिटी के एंड इस मेंबर सार्चूचन एवरी वन्स इन एवरी फोर यह तो हर चार साल में इसके चुनाव होते हैं अगर इस कमिटी के हम बात करें तो इसमें एक प्रेसिडेंट 9 वाइस प्रेस जीता था 1928 के अंदर और यहां पर इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था होकी के अंदर यह आई यह कई काम है जो की कॉडिनेट करता है आयो सी के साथ और इंडिया कैथलीट्स को आयो ओलम्पिक्स में पार्टिसपाइट करने के लिए भीजता है तर इसके बाद हर एक देश की अपनी अपनी नाशनल ओलम्पिक कमिटी होती है जो की कॉडिनेट करती है आयो के साथ और अपने देश में ओलम्पिक्स के साब से महोल बनाती है और इस पोर्स को प्रमोट कर दिये हैं महीं पर इंटरनेशनल स्पोर्स फेडरेशन होती है जो कि यह इंटरनेशनल एंग इजिए ओस ना नॉन गूर्मेंटल ऑइन जिनको घॉट रिकॉजचन देती है और इनका काम क्या होता है कि अपने अपने लैवल पे पुरे विश्व के लिवल पे इस इस्पोर्ट का प्रचार प्रशार करती है पड़ते बागे और कुछ important questions को देख लेते हैं तो IOC कब form हुआ था तो 1894 में हुआ था ancient olympic games organized किया जाते थे इंद honor of God Zeus option D कितने rings होती है 5 rings होती है option number C headquarter का है IOC का Switzerland शेहर करना आप मुझे comment box मताईएगा पहले president को ने IOA के सरदुराब जी टाटा IOA को established किया गया था 1927 option D father of modern olympics कोन है तो father है अपने पिराउन बिरेडी कुबर्टिन PBD कुबर्टिन option C 2021 के जो olympics से कहां पर आईजित हुए तो Tokyo में आईजित हुए हैं और correct option अपने को चूज करना है olympic games को revive किया गया था कब 1896 में modern olympic games अपने आईजित किये गए थे father of olympics को ने आप मुझे comment box में बताईएगा लास्ट प्रशने ओलंपिक मोटो साइटियस LTS 40 मितलब क्यों होता है faster higher stronger मतलब जिसका जो है वह आपको लिखना respectively में है तो इसलिए option is the right answer आप कुछ important questions देख लेते हैं short note लिखना है अपने को olympic flag में तो बहुत ही अच्छे से आपनों ने इसको पढ़ा है है ना आप आराम से इसको लिख सकते हैं और olympic flag का symbol भी आप बनाएक आ जाईएगा परिक्षा में explain करना है development of values तो जो चार values हमने पढ़ी थी friendship solidarity fair plan freedom from description यही अपने को लिखना है discrimination olympic oath क्या होती है को मतलब होता है शपत तो olympic के स्टार्ट होने के पहले जितने भी प्लेयर हैं coaches हैं उनको एक शपत दिलाई जाती है कि वह एकदम fair play महाँ पर दिखाएंगे और बिल्कुल को लड़ाई जगड़ा नहीं करेंगे peace के ambassador वो बनेंगे sportsmanship को दिखाएंगे तो आप यह वाली जो lines में आप लिख रहे कि इनको लिख सकते हैं इसमें मैंने पूरी ओध भी लिख रहे हैं तो याद नहीं करनी है और एक्जाम में नहीं लिखनी है बस एक बार पढ़ लेना है कि क्या के basic values महाँ पर ओध में ली जा करना ethics sportsmanship तो वही सब आपको यहां पर भी लिखना है एक्स्प्लेइन करना वैल्यू त्रोंपिक मुमेंट ठीक है वन मार्क में देखा त्री मार्क में आपको वैल्यू को लावरेट करना रहेगा फाइब मार्स कोशन है कि आयो एक का क्या इंपोर्टेंट फंक्शन है तो यह सब काम हजाएगा आपका इंडियन ओलंपिक एसोस्टेशन ठीक है तो वही आयो यह आप वापिस पूछ लिया है तो यह भी आप आराम से बता सकते हैं नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है और आज किस वीडियो के अंदर हम फिजिकल एडुकेशन के चैप्टर योग को का बहुत ज्यादा इंपोर्टेंस है तो आपके सिलेबस में यह तीन टॉपिक्स है जिनको मैं आप पर पढ़ना है पहला है इंपोर्टेंस और मीनिंग ऑफ योग सेकेंड हैं इंट्रोड़क्शन तो सबसे पहले बेसिक सा इंट्रोड़क्शन में आपको दे देता हूं होगा तो यार आपने अपने आसपास योग को होते वे देखा होगा और 21 जून को हर साल इंटरनाशनल योगडे मनाया जाता है 2015 से जो हमारे भारत के प्रधानमंत्री जी है श्री नरेंद मुदी जी उन्होंने युनाइटिट नेशन जनरल असेंबली के अंदर 27th of September 2014 को य इसको 21st of June को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि Northern Hemisphere के अंदर ये जो 21st June रहता है ये longest day रहता है ये अपने जोग्रफे में जरूर से पढ़ा होगा अब आते हम सीथा योग की definition पे तो यार योग एक Sanskrit शब्द योज से बना है जिसका मतलब होता है join करना या union और ये जो योग ह है किस चीज का ये union है individual self का divine या फैर universal spirit से और इसी को योग को बोलते है modern era के हम बात करें तो modern era में स्वामी विवेका नंजी ने योग को introduce किया था western world से और इनके एक बहुत ही famous speech है 1893 में जो इन्होंने दी शिकागो के अंदर world parliament of religion में और इसके अंदर उन्होंने योग का प कुछ important benefits में आपको बता देता हूं योग के daily life में पहला है reduce mental tension तो अगर आपको यह tension रहती है तो आप योग करेंगे तो सारी टेंशन रुड़न चिऊ जाएगी आपकी जो डिजीज है इसको प्रिवेंट करता है क्यों और करता है बॉड़ी कर देता है glowing बना देता है आपक जादा फायदा होते हैं योग के और अगर आपसे परिक्षाम पूछा जाता है what are the various benefits of योग तो आप यह सारे पॉइंट जरूर से में पर लिखके आईएगा बरते फिर हम आगे और आपसे अगर पूछा जाता है कि योग का है क्या महत्व है योग का तो फिर आप उसको इ मतलब क्या होगा आपकी जो मेडिटेटिव पावर है वह बड़ेगी आप मॉरली और जड़े स्ट्रॉंग होंगे एथिकली आप स्ट्रॉंग होंगे और एकदम पीस ही आपको प्रवाइट करेगा तैन बढ़ते हम आगे सेकिन जो अपना है वह इंट्रॉडक्शन टू योग के जो एलिमेंट से अस् सबीज़ में मानते हैं जिस भी इसवर गुरू पिए इसमें रही हम साल थे स mut सेप्टे वो अपनी किताब योग सूतर में दिया था तो यह आठ एलिमेंट्स विल्कोल आपको लाइन से याद करने रहेंगे यम नियम आसन प्रानायाम प्रत्याहर धर्न ध्यान समाधी तो इसको लाइन से याद रखिएगा सबसे पहला आजाता यम तो यम मतलब क्या होता यह पहला लिम है अस्ठांग योग का और यम के अंदर आपके पास 5 प्रिंसिपल आते हैं जो कि आपको ध्यान रखने होते हैं और इससे आपका personal और spiritual development होता है तो क्या 5 चीज़े आपको ध्यान रखनी है पहला है अहिंसा अहिंसा मतलब किसी को harm नहीं पहुचाने सत्य मतल मतलब कभी भी चोरी चकारी नहीं करना है ब्रहमचर मतलब जो आपके अंदर एनर्जी उसका पॉसेटिव उटिलाइजेशन करना है आप अरिग्रह मतलब किसी भी चीज़ को पॉसेस नहीं करना है अब एक करके हम इंडी जोली भी इसको देख लेते हैं अहिंसा जो कि हमारे अरे बापु जी ने यहां पर प्रमूड किती तारक में तावाले बापु नहीं यह जो हमारे नाशनल जो हमारे फादर ऑफ नेशन है उन्होंने श्री महत्मा गांदी जी ने तो जो अहिंसा है इसका मतलब होता है क्या प्रैक्टिस काइंडेस तो किसी के भी खिलाफ आप लिव करना है आपको अपनी लाइफ को एकदम इंटीग्रिटी के साथ सत्य निष्ठा के साथ अपको अपने जीवन को वितीत करना है और अगर आप अपनी लाइफ में ऑनेस रहेंगे तो डेफिनिटल यार आप पॉजिटिव फील करेंगे और कभी भी दिमाग में को टें इनरजी तो आपके अंदर जो एनरजी जो आपकी ताकत है उसको आपको पहचानना है और उसका पॉजिटिव टिलाइजेशन करना है उसको नेगिटिव डिरेक्शन में नहीं मोरना है अगर आपको एक अच्छी लाइफ जीनी है तो अब परीग्रह मतलब नॉन पॉजिश करते हैं यहां पर क्या होता है आपने नियम को तो इससे आप अपने behavior को regulate और जो भी energy आपने यम से generate करी थी वो यह नियम के तो आप conserve कर पाऊगे harness कर पाऊगे तो इसमें भी पांच elements इनको अपने को ध्यान रखना है पहला आजाएगा सोच तो सोच मतलब क्या होता है स्वच्छता ठीक है तो आपको क्या है अपने दिमाग से भी सारा जो कचरा इसको बाहर करना है और अपने जो शरीर पर कचरा इसको भी साफ करना है बतलब डेली आपको इसनान करना है देन सेकिंड है संतोष संतोष मतलब ठीक है तो जितना आपने अपने खुद की महनत से कमाया है उसमें आप संतोष करना सीखें उसमें आप संतोष्ट होई है क्योंकि अगर जादर से बाहर अगर आप पैर पसा रहें तो डेफिनेटली आपको दिक्कत ही आएगी और इसका मतलब यह भी होता है कि आपको करना एकदम कामनेस अल टाइम हर जीवन के हर एक्षंड में आपको एकदम काम रहना है तब यह तर्ड नियम है आपका और इसके अंदर होता है कि आपके अंदर एक वह जुआला है आपके अंदर एक वह पावर है जिससे आप हंगर प्यास कोल्ड हीट इन सभी को सहन कर पा आपकी सेल्फ एजुकेशन रुकना नहीं चाहिए इशुर परिधान है ना तो भले आप भगवान में मानो ना मानो लेकिन एक कोई ऐसी शक्ति रहती है जिससे आपको डेफिनिटली पीस मिलती है और उस शक्ति को हमेशा अपनों से दूर मत जाने तो हना उसको प्रीच कर होता एकदम कमफर्टेबल पॉश्चन मेंटेन करना है वर लाफ्टिंग पिरिएड ऑफ टाइम के लिए और यहां से क्या होता है आपका जो बीसिक स्ट्रक्चर हुमन बोडी का वो भी एकदम मेंटेन रहता है तो यह होता है आसन आपने बहुत सरे तरीके आसन देखोंग क्या थाना तो उसके आप एकजाम्पल यहां पर मेंचंग कर दीजेगा और मुझे वताहिएा बंशान बताना नेक्स अजाता है प्राण यहम 2 शब्दों से मिलकर बना है प्रान मतलब क्या होता है आपकी श्मास कर ब्रीदिंग और आया मतलब कंट्रॉल तो जब आप सेख कापालभाती अनलोम विलोम प्रामरी उदगी सीतली प्राणायम कर रही है तो जो यह आपकी प्राण है वह बेसिक है तूद लाइफ में अगर आप स्वांस लेना बंद कर दोगे तो आपका कम तमाम हो जाएगा तो अगर आप इस सास पर कंट्रोल पा लेते हो तो यार फिर और पहुत सारी चीजों पर आराम से कंट्रोल पापाते हो तैन हट योग के अनुसार अगरम देखें तो बहुत सरे प्राणायम होते हैं आप इन में से किसी का भी एक्जैम्पल लिख सकते हैं जैसे सूरिभिदी उज्जाई सितकारी सितली पस्त्री का प्राणायम है ना म यम नियम आसन इनको प्राणायम इनको फॉलो कर लिया इसके बाद हम प्रत्याहर करेंगे मतलब हम क्या करेंगे बिल्कुल एक दम कंफरेबल पोशिन में बैठ गए हैं और इसके बाद हम विड्रॉल उफ सेंसे जितने भी एक्स्टर्नल सेंसे उससे हम अपने आपको कोशिश करते हैं फिर ध्यान क्या होता है यह कोई ऐसी टेक्नीक नहीं है इसके अंदर बेसिकली एक ऐसा स्टेट ऑफ माइंड है जहां पर आप पहार की सारी चीज़ों से अपने आपको काट लेते हो एक धम आपके निमाग में शांती रहती है इस्टिलनस रहती है कोई थ बहुत सी बार आपने सुना होगा ना कि हमें डेली मेडिटेशन करना चाहिए तो मेडिटेशन आप तभी सक्सेस्वली कर पाऊगे जब आपने आगे की छे स्टेप्स को फॉलो किया हो ठीक है होता है हम एक दो दिन मेडिटेशन करते हैं सर कुछ फायदा नहीं हो रहा है को फायदा तभी होगा जब आगे की स्टेप्स को फॉलो किया होगा लास्ट आ जाता है समाधी जिससे हम बिलकुल वह योग है उसको कंप्लीटली प्रेक्टिस कर पाएंगे अगर हम समाधी वाली स्टेज में पहुंच गए तो यह एक ऐसी एबिलिटी बॉडी के जहां प इस योग को प्रेक्टिस कर पाओगे उमीद है आपको योग वाला कंसेट क्लीर होगा कि योग क्या होता है योग मतलब सिर्फ अकेला योग कुछ नहीं होता योग आठ इस्टेप्स का एक युनिफिकेशन है जब आप इन आठ स्टेप्स को इंटेग्रेट करते हो तो यो तो अगर आपको समझ में आ गया हो तो लाइक खबरन ज़रूर से दबाना बर्दे विरम आगे लास्ट अपना इंट्रॉडक्शन तो योगी क्रिया तो हमारी बॉड़ी को धारती मतलब होता है स्टोमक क्लेंजिंग अपने इस्टोमक को पेट को साफ करना वास्ती मतलब इंटेस्टाइन को साफ करना जो हमारी आते हैं तैन नौली क्रिया जिसमें हम हमारी जो पेट की जितनी भी वह अंदर की है ना आते रहती हैं उनको हम एब्डॉमिनल मसाज करत और कपाल भाती जो कि आपने देखा हूँ होगा यहना मैं करके भी आपको बता देता हूँ है ना तो इस प्रकार से कपाल भाती क्रिया जाता है जहां पर आपके लंग्स और फ्रेंटल लोब का प्यूरिकेशन होता है तो बहुत ज्यादा डीटेल में नहीं देखना है बस इ बढ़ जाती है को देख लेते हैं राइटर को ने योग सूत्र का तो मैं आपको बताया था महर्शी पतंजली कमपनेंट्स ओफ योग कितने है आठ कॉंपनेंट्स है या आठ हैना एलिमेंट्स हमने पड़े थे तैन नौट पार्ट ऑफ यम सबसे पड़ा था यम तो यम क तो किससे बॉड़ी आपकी नहीं बनेंगी सवासन ना वह तो एक कामिंग आसने रिलेक्सिंग आसने कितनी योगी क्रिया है तो टुटल छे योगी क्रिया है आप सब आपको उन सभी का नाम मुझे कमेंट्स बताना है धर्णा इस था कंसेंट्रेशन ओफ माइंड दिमाग पर कंट्रोल ठीक है तो ऑप्शन नमबर सी थेंट्रू फोल्स बताना है तर्म आसन मीन सिटिंग इन पर्टिकुलर पोस्चर कमफर्टेबल एंड कुट मैंटीन स्टीली फॉर लॉंग टाइम सही बात है यह आसन की डेफिनिशन यह तो आपको लॉंग अंसर शॉर्ट एं संस्क्रिट शब्द यूच से डिराइफ किया गया है यूँनियन इसका मतलब होता है और यूइफिकेशन होता है इसका फिजिकल्-मेंटल इंटलेक्ट्वल इसप्रिच्वल एस्पेक्स ऑफ यूमन बीग का लांग अंसर कोस्टें जो मैं आपको पहले बताया था कि प्र ठाणायाम की Definition आपको लिखनेए सबसे पहले फिर तीन पांश इसके होते हैं कैसे आप स्वास लेते हो पूरक्त 3 पहले हैं हर कुम्भक मतलब उसको रिटेन करना हैना आप खुद प्रैक्टिकल करके देखो सांस लेना फिर उसको रोक के रखना फिर उसको छोड़ देना छोड़ने को बोलते हैं तो इस तरह से तीन पार्ट होते हैं प्राना है हमके उमीद है आपको वाला लेक्चर अच्छा लागा फिजिकल एड़केशन के फॉर्ट फिजिकल एड़केशन एंड इस पॉर्ट फॉर्ट सब्सक्राइब को देखने वाले तो दूस्ता हम देखते रहें वीडियो को और इस वीडियो के अंदर रम कुछ बहुत नहीं को सॉल करने वालें जिनके एक्ग्जाम मैंनी के प्रॉ देखेंगे कितने तरीकी की disabilities हैं हम देखेंगे क्या एम और objective फिसिकल एडिकेशन का और लास्पम देख लेंगे रोल फ़ेष प्रोफेशनल तो सबसे पहले हम देखते हैं disability और का कंसेप्ट क्या है तो सबसे पहले अगर हम disability को देखें तो मतलब आपने देखा होगा विकलांगता और यह एक ऐसी कंडिशन होती है जिसमें एक लॉंग टम इंपेरमेंट प्रडियूस हो जाता है जो की डे टुडे लाइफ की एक्टिविटीज को बहुत जदा हिंडर करता है जैसी कि आपने इमेज में देख पा रहे होंगे जो मौत एक्टिविटीज को बहुत जदा कंसीडरिबल अमाउंट में एफेक्ट करती है और यह किसी इंडियूजवल में या तो बर्थ से हो सकती है या फिर यह डूरिंग लाइफ टाइम भी हो सकती है डिसेबिलिटी के बहुत सारे मीनिंग्स होते हैं वैसे तो जैसे शोशल डि 2016 के अंदर एक एक्ट जो है उसको पास किया गया था और यह था राइट्स पर्सन विड डिसेबिलिटी एक्ट और यह भारतिये पार्लिमेंट में 27 दिसंबर 2016 को पास किया गया था जिसके नुसार भारत के इंदर जितने भी डिसेबिल लोग हैं उनको वेरिस तरीके के रा पर्सेबिलिटी से क्या समझते हैं तो आप यह की यह लाइन लिखके आ जाना कि अक्रॉडिंग टू राइट्स पर्सन विडिसेबिलिटी एक 2016 एक परसंट जिसको लॉंग तम फिजिकल मेंटल इंटलेक्ट्ट यह सेंसरी इंपेर्मेंट इंपेर्मेंट मतलब किसी प्रक देखें तो डिसॉडर एक प्रकार की मेंटल डिसेबिलिटी मतलब यहां पर दिमाग में आपको डिसेबिलिटी हो जाएगी और इससे भी एक इंडिविज्वल की डे टूटे लाइफ पहुत ज्यादा एफेक्ट होती है जैसे अगर किसी के सेंसर्स का डेटा प्रसंस नही अखेंगे प्रकार की क्या है माइंड़ के कारण यह साऔरी चीज़ं हो रही है तो जो मेंटल डिस इस होती हैं उसको हम डिसॉडर बोलते हैं और जो बाकि सारी डिसीनलेटी आप 2010s मतलब यहां पर इंग्लिश में चीज़ें लिखे हुई है वहां पर पर सब्सक्राइब का प्रयोग किया जाता है साथ ही जो बच्चे दिव्यांग हैं उनको हम चिल्डन विद स्पेशल नीट्स बोलते हैं अब टाइप सब्सक्राइब देखें तो पहली आ जाते अपने पा होते हैं और इससे कोई भी परसन इनफोर्मेशन को इस्टोर प्रोसेस या प्रेड्यूस नहीं कर पाता है तो अगर हम एकदम सिंपल शब्दों में देखें तो कॉग्निटिव डिसिब्लीटिक इस प्रकार की डिसिब्लीटिया विकलांगता है जिसके अंदर कोई भी इसको नहीं यह प्रोसेस कर पाता है ना उसको अपने दिमाग में स्टोर कर पाता है अगर किसी को कॉग्निटिव डिसिब्लीटि रहेगी तो उसकी मैट्स वीक रहेगी वह प्रॉपली चीजों को पढ़ नहीं पाएगा बोलने और लिखने में इसको दिक्कतों का सामना कर पड़ेगा अब क्या सिम्टम से अपने को पता लेगा पहला इमेमोरी डिसॉडर है ना मतलब मैमोरी एकदम वीक होना सेकिन है ऐपर एक्टिविटी का मतलब है कि एक जगे ध्यान के नत्रित कर पाना ध्यान इदर और बटक जाना जैसे क्लास में बैठें दो मिनिट में आ और समझने की शक्ति में अगर कहीं कमी आ जाती तो यह भी एक सिम्टम है आपका cognitive disability का सेकिन आ जाता intellectual disability तो यह आपका related है आपके intelligence है intelligence में आ जाता है problem को solve करना चीजों को याद करना reasoning करना तो अगर कहीं पर इन में तकलीफ आएगी तो यह हो जाएगी आपकी intellectual disability और physical disability जो की मतलब सबसे important है और यहां पर क्या होता है इस physical disability के अंदर किसी के अंदर भी motor deficiency आ जाती मतलब चलने फिदने में उसको बहुत चाथा दिक्कत आएगी या कहीं पर body पार्ट में कहीं कोई दिक्कत आ जाती है तो इसको फिजिकल डिसिबिलिटी बोलेंगे इसके बाद टाइप सो डिसिबिलिटी देखें तो अभी जस्त देखिए फिजिकल कोगनिटिव इसको मैंने फ्लोचार्ट के माधियम से आपको बता रखा है तो परिक्षा में इसको भी यूज़ कर सकते हैं बरते अब हम आगे और अब हम देख लेते हैं कि क्या वीडियस कॉजस रहते हैं जिससे कोई भी व्यक्ति डिसेबल हो जाता है तो पहला है जनेटिक कॉज है त इसके हाथ पर भी काम करना बंद करते हैं एक्सीडेंट जो कि सबसे मेजर कॉस है जैसे कार से जा रहे हैं एक्सीडेंट हो गया तो आपका पाउं तूड़ गया चलते चलते गिर गए पैर तूड़ गया तो इस प्रकार से यहां पर डिसेबलेटी क्रिएट हो सकती है और इसकारण आप कुछ भी गलत step उटा सकते हो drugs या intoxicants के कारण तो इन सभी से भी आपको disability हो सकती तो इन में सब कोई भी तीन-चार पॉइंट सतने परिक्षा में यूज कर सकते हैं अब आ जातें नेक्स टॉपिक पे कि adaptive physical education क्या है तो भारत के अंदर right to education का का कानून already लाग अधन दे रखा है तो अब सभी बच्चों को right है कि वह school जाएं और school जाकर वह proper पढ़ाई करें और यह right disabled बच्चों को भी है अब adaptive physical क्या हो जाका है तो physical education मतलब तो जा फिजिकल एजुकेशन की या physical activities की माधियम से educate हो जाना जबकि adaptive physical education मतलब जो disabled बरती हैं उनके लिए इन्स्ट्रक्शनल प्रोग्राम को create करते हैं तो इसको adaptive physical education बोलते हैं जनरल यह program तीन से लेकर 21 साल के वेक्तियों के लिए होते हैं और यहां पर जो program से उन बच्चों के साफ़ से design के जाते हैं जैसे कोई blind है तो blind है वो cricket खिलना चाहता है normal अगर आप cricket के गेम में उसको आता है तो इसके बाद जैसे हम example देखें तो पदमश्री और अर्जुन आवार्ड विनर है दीपा मलिक जी जो कि पहली पहली पहला एथलीट थी जिन्होंने medal जीता था पहला olympics के अंदर तो यह जो आज के हमारे पहला एथलीट से उनको बहुत ज़ादा मोटिवेट करत करते हैं एक opportunity जिससे जो disabled विक्ति हैं वो participate कर सके physical education के program में और physical education को और ज्यादा accessible हम बना सके children with special needs के लिए इसके objective रहते हैं कि पहला थो हम इनके साब से programs को design करें तैन उसके बाद जो programs हो एकदम safe हो और बच्चों के लिए accessible हो यहां से लोगों की self-esteem बढ़े regularity or discipline उनके जीवन में आए और sportsmanship की भावना वो develop कर पाए तैन इसके बाद last topic आ जाता है role of various professionals तो professional क्या करते हैं सभी लोगों को include करते हैं और especially जो disabled वक्ति हैं उनको include किया जाता है तो यहां पर एक time आती inclusion ठीक है तो उसको आप याद रखना इसको हम सबसे बिले समझ भी ल कि वह और ज्यादा दोस्त समाज में बना पाएं अब इससे क्या होगा उनके अंदर एक belongingness की feeling develop होगी और इनकी motor skills भी develop होगी motor skills मतलब birth से लेके death तक जो भी आपके अंदर moments का development होता है ना जैसे चलना दोड़ना खाना पीना ऐसा moment है इनको अब धिरे-धिरे सीखते हो तो इ अब inclusion को implement किया जाता है वेरियस वेक्तियों के द्वारा है और यही वो लोग हैं जो कि encourage करते हैं special बच्चों को for learning है ना for discovery इन सभी के लिए उनको motivate किया जाता है जैसे सबसे पहले आजाते है अपने school के principles तो school का principle बहुत जदा important role play कर सकते हैं adaptive physical education के program में inclusion में है ना ताकि वो educator teachers को अपने school में यह लोग रखें इसके बाद school counselors होते हैं तो school counselor का भी बहुत important role रहता है जो कि आगी के career क्या क्या option से disabled वेक्तियों के लिए वो उनको suggest कर सकते हैं physical education teacher जैसे में है ना तो हमारा एक कर्तव रहता है कि जो भी curriculum है उसको बच्चों तक पहुंचाना और हर एक ब जो भी उनके goals हैं जो भी उनके objectives से उनको achieve कर पाएं तरस के बाद speech therapist रहता है ना नाम से पता लग रहा है speech therapist क्या करेंगे तो यह अगर किसी को speech में problem है किसी को बोलने में problem है तो उनका ध्यान रखेंगे communication को सुदारने में मदद करेंगे disabled वेक्तियों की फिर special education teacher यह ऐसे teacher रहते है जो कि especially trained रहते है यह special training इनकी होती है जैसे PE teacher है उसकी special training नहीं होगी लेकिन special education teacher है तो उनकी special training होगी ताकि वो disabled वेक्तियों के साथ treat कर सके उनको handle कर सके अब आ जाते है कुछ MCK की तरफ कि क्या aim होता है इसका तो aim रहता है डिफरेंशली एबल स् पर क्या जाया का यह रोल हो जाया का यह मैंच करता है special needs children को अगर उनमें कई movement का disorder नप फीजियो थेरपी कब की जाती जब आपको चलने प्रने में दिक्कत आती तो moment disorder है तो physiotherapist महां पर come into play then which of the following term is defined as a bleep in the usual functioning तो bleep मतलब एक चोटी से दिक्कत और generally mentally तो वो होती disorder option c regular physical access results in इंप्रूइब फंक्शनल इस्टेटर्स क्वालिटी ओफ लाइफ कॉग्निटिव अबिलिटी तो ऑप्शन दी ओल अफ दी अबोग विस्टाइप फिर्फॉर्मिंग वेडियस तैपस फिजिकल अक्टिविटीज तो यहां पर वर्बल विजुवल पी टीचिंग मतलब होता है दोस्तों के साथ सीखना तो सभी स्टाड़िज अपना ही जानी चाहिए तैन शॉर्ट अंसर कोशन से कुछ आपके लिए तो इसकी डेफिनेशन हमने अल्रेडी देखी वही क्या वही आपको लिखना है एडेप्टिव स्पोर्ट्स कैसे डिफरेंट रहते नॉर्मल स्प के लिए तो रेगुलर उनका मेडिकल चेकप करवाया जाए एक्टिविटीज उनके इंट्रेस्ट पर बेस्ट हो इनके लिए रखी जाए मतलब जैसे ब्लाइंट क्रिकेट आप देख सकते हो तेन मॉडिफाई कर दिया जाए रूल्स को और उनको एक स्पेसिफिक इन्वा तो दोस्तों आप देखते रहे हैं वीडियो को वीडियो के अंदर हम कुछ बहुत कमाल नमाल कोश्चन को पर सॉल्ल करने मालें जिनके एक्जाम मेने की बहुत ही जादा है तो आए अब हम स्टार्ट करते हैं यूनिट फाइव फिजिकल एडिकेशन और इस निट का नाम ह सब्सक्राइब करने वाले हैं तीन टॉपिक से टोटल इसमें सबसे पहले हम देखेंगे क्या मीनिंग और इपॉर्टेंस होता है वेलनेस हेल्थ और फिजिकल फिटनेस का तेन फिरम इसके वेरियस कॉम्पोनेंट्स देखेंगे और फिर एक चोटा सा लग्डू सा टॉप ट्रेडिशनल स्पोर्स और इसको भी देखने वाले हैं तो फॉर्स टॉपिक अपने पास मीनिंग इंपॉर्टेंस क्या होता है तीन चीजों का वेलनेस हेल्थ और फिजिकल फिटनेस का तो तीनों को इंडिविचल हम देखते हैं सबसे पर आजाती फिजिकल फिटनेस क्य लोगे तो उसके बाद भी आपके पास कुछ एनर्जी रहेगी कुछ पावर रहेगी जिससे आप कुछ और काम भी कर सको चोटा मोटा और उसके बाद फिर रिकवरी भी क्विक हो जाए तो यह तीन चीजों का आपको याद रखना है पहला तो कि कैपसिटी टू डू रिट तो आप भाई साब मेहनत करके गैस की टंकी लाए थोड़ी बहुत थकान हो इतने मम्मी ने बोला बेटा यार धनिया भी लाना है धोड़के गए सब्जी मंजी से धनिया लेकर आगए तो इसको बोलते हैं कि हाँ भाई फिजिकल फिटनेस तो है बंदे में तो पहली बात होकर आप फिजिकली फिट रहेंगे तो लंबी और हेल्दी लाइफ जीप आएंगे एनरजी आपके अंदर रहेगी डिजीज होने की चांसे बहुत कम हो जाएगी और बिल्कुल मस्कूलर सिस्टम इसके अलेटन सिस्टम में एकदम हेल्दी रहेगा तर इसके बाद आपकी रिकॉल कैपसिटी माइंड के भी बड़ेगी मेंटल हेल्थ स्ट्रॉंग होगी बॉड़ी के अंदर अगर एक्सिस फैट है तो भी शेडव हो जाएगा और आप एक खुशनुमा लाइफ जीप आएंगे सेकिने वेलनेस तो वेलनेस का मतलब क्या होता है कि यार एक कैपसि अपनी फिजिकल फिटनेस को बैलेंस कर पाएं पहले क्या होता है लोग पास सिफ पैसे कमाने में लगे रहते हैं ज्यादा ज्यादा पैसे कमा लूँ हेल्थ को बाद में देखा जाएगा लेकिन आजकल आफ्टर कोविड-19 हेल्थ भी एक प्राइटी हो चुकी और हेल्थ आपका साथ नहीं देए आपको 30 में से 25 दिन होस्पिटल में जाना पड़ रहा है तो क्या ही काम का पैसा है ना इससे बड़ा लिमिटेट पैसा हो लेकिन भाई हेल्थ भी मस्त हो तो भाई जीवन बहुत अच्छा चलेगा आप एक अच्छे सेटीजन नागरिक बन सकते हैं कि अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड हेल्थ औरगनाजेशन विश्वस्वास्ते संगतन के निसार हेल्थ एसी स्टेट होती है जहां पर हम फिजिकली मेंटली और शोशली फिट होते हैं इन इस नौट मेली अपसंस ऑफ डेजीजीज होना मतलब यह नहीं कि सिर भाई स मतलब यह होता है कि आप फिजिकली मेंटली शोशली एमोशनली हर एक तरीके से एकदम पर्फेक्ट हैं हर एक तरीके से फिट है क्या इंपोर्टेंस होती है है तो यहां पर से आपकी लेवल ओफ फिजिकल फिटनेस हाई रहेगी लॉंगिटिविटी ज्यादा लंबा इस डिप्रेशन बाइस अब उड़न चू हो जाएगा एनर्जी लेवल हाई रहेगी सेल्फ कॉंफिडेंस साथ में विश्वास रहेगा स्ट्रेस को आप उड़न चू कर दोगे और पॉस्चर भी आपका एकदम पर्फेक्ट रहेगा ना पॉस्चर मतलब किस पोजिशन मे ठीक है वेलनेस हेल्थ और फिजिकल फिटनेस अभी इनी की अपनोंने मीनिंग और इंपोर्टेंस देखा था तो सबसे पहले हम फिजिकल फिटनेस को लेते हैं तो बिलकुल इस प्रकार का फ्लोचार्ट अपनी परिक्षाम बना के आ जाना पांच तरीके के यहां पर कॉं और उवरकम कर पाता है किसी भी रजिस्टेंस को ठीक है फर एक्जामपल मेरे सामने एक पैन पड़ा है मुझे इस पैन को ओवरकम करना इसको उठाना है तो मुझे किसीच की जरूत रहेगी अपनी बॉड़ी के अंदर स्टेंथ की स्टेंथ बहुत प्रकार की होती है जैस सकते हो और स्टेंथ इसके बाद नेक्स आजजाता है और एरोबिक के नम से जानते हैं और बेशीकली यह किसी भी इंडिविजल की एक क्यापसिटी होती है जिससे वह फटीग पर पाता है लबए समय थे तो आप थकान तो आप थकान को भी बियर कर लेते हो तो उसी को अपन endurance बोलते हैं होता है कि आपको दो तीन बार सीड़ी चड़ना उतरना पड़ गई तो आप बोलतों किया यार यार यसा लग रहा है इसके बाद general endurance general endurance मतलब हर एक प्रकार की आपके अंदर बॉडी में अबिलिटी होना फॉर एक्जामपल कोई व्यक्ति क्रिकेट खेल रहा है तो और वह पर्टिकुलर्ली एक बैट्समें है तो सबसे ज्यादा उसको endurance की चीज में चाहिएगा अपनी बैटिंग में है ना specific endurance की जरूत उसको पड़ीगी बैटिंग करते वक्त लेकिन करता है तो उसके लिए स्पेसिफिकली ट्रेनिंग नहीं लेगा नेक्स्ट आजाता है अगर duration की बात करें तो speed endurance मतलब बिल्कुल 45 सेकिंड तक आपको बस फटीग को रजिस्ट करना है शौट टम में आपको दो मिनिट तक रजिस्ट करना है फटीग को मीडियम टम में आपको 11 मिनिट के आसपस तक करना पर सकता है जैसे जो लंबी रेस होती है और भाइस सब्सक्राइब लॉंग होती है reaction, acceleration, locomotor, moment and speed endurance से लिए बस का अगर हम बात करें तो most probably questions होंगे speed से आएंगे लेकिन अगर फिर भी आप से पूछ लेता है कहीं कि भाई आप speed पर ही 5 marks में आप से लिखो तो फिर आप इन पांचों को भी लिख देना reaction मतलब आप कितनी speed से किसी भी signal के अगेंस्ट करते हो ना जीरो से अपनी speed को बढ़ाना उसी को acceleration बोलता है moment speed मतलब अगर कोई एक आप small movement कर रहे हो तो उसमें वह आप कितनी minimum possible time में कर रहे हो ठीक है for example मैं cricket का शौट मारा हूं straight drive तो बॉल आई और कितने मतलब easily और कितने fast way में में straight drive को मार पा रहा हूं वह जाएगी अपनी movement speed locomotive locomotive आपने सुना होगा जो train का engine रहता है एना उसको अपन locomotive बोलता है तो locomotor speed ability क्या होता है जिसके अंदर हम maximum speed को train करना चाहते हैं वह जितने लंबे समय तक हो चाहिए उतने लंबे समय तक तेन इस स्पीड एंडूरेंस और locomotor speed के एक्जाम इस चीज के आपको जरूत परती एक्जाम लिखते वक्ते ना तब आप चाहते हो कि बाई जितनी ज्यादा हम जितनी लंबी टाइम तक स्पीड मेंटेन कर पर अतना बड़े आप इस्पीड एंडूरेंस मतलब क्या हो जाता है कि एक ऐसी होती होती जिससे आप एस क्विक्ली पॉसिबल अपने मुवमेंट को कर पाते हो वह भी अंडर कंडिशन ऑफ ठीक है नेक्स आज आ जाता फ्लेक्सिबिल्टी सबसे एक्टिव फ्लेक्सिबिल्टी मतलब जिसमें मुझे कोई एक्स्टरनल हैल्ब की जरोत नहीं पढ़री है ना फॉर एक्जामपल यह जो हाथ है मैं इसको इतना एक्स्टेंट कर सकता हूं खुझ से लेकिन अगर मैं एक्स्टरनल हेल्प ले लेता हूं तो यह शायद थोड को कोडिनição को कॉडिनीट करने अगर आप करना है चुझा अगर तरह है पर करना है और कॉछ भी नहीं बपने अपर तरह को करना है तो यह पोने आप तन तो wellness के इतने सारे components है आप अपनी परिक्षा में बिलकुल इसी तरह का flow chart बना के आ सकते हैं पहला आ जाता है social wellness तो social wellness होता है basically किसी भी individual की ability जिससे वो दूसरे लोगों से connect कर पाए emotional wellness में क्या होता है emotional wellness में कि एक ऐसी ability जिससे आप दूसरों के emotion को और खुद के emotions को समझ पाते हो spiritual wellness के अंदर क्या होता है आप अपनी जीवन के अंदर peace और harmony को attain कर पाते हो environmental wellness का मतलब है कि आप अपनी जिम्मेदारी समझते हो to maintain good quality of air, water and अपने आसपास की जो जमीन है ठीक है for example अगर आप एक student है तो जिस रूम में आप रह रहे हैं आप उसको अच्छे से साफ सूफ मतलब साफ सूतरा करके रखें occupational wellness का मतलब होता है कि एक ऐसी ability individual की जिससे वो personal fulfillment obtain कर सके जब वो किसी भी job में किसी भी career field में अपना कारी कर रहा है तो intellectual wellness मतलब क्या होता है एक individual की ability जिससे वो अपने mind को open करके रखता है नए ideas और experience के लिए और यह ना और उन्ही ideas को फिर वो community के betterment के लिए लगाता है physical wellness मतलब क्या होता है किसी भी individual की ability जिससे वो अपनी body को एकदम proper form में रख पाता है then health related fitness मतलब अगर हम components of health देखें तो पहला जाएगा cardiovascular endurance तो काडि TikTok मतलब क्या होता है फिसक्वर्स हास्ची फिटनेस ठीक है तो काडिव एसक्योस्च मतलब क्या ख़ता है कि आप लंबी समय तक physical activity कर पाएंगे और थकान की condition में हम स्ट्रस्न प्र उसको बहर कर पाएंगे ठीक है को वरकम करना तो उसी को अपन मस्कूलर स्टेंथ बोलेंगे बॉडी गंपोजिशन में क्या होता है बेसिकली यहां पर जैसा नाम ही सजेस्ट कर रहा है कंप्ली बॉडी का कंपोजिशन जिसके अंदर आपकी मसल्स जना देर आपका बॉडी का फैट बोन और जितने भी कंपोजिशन बोलते हैं और सिंपल भाषव में अगर मैं आपको बताओं तो जितने भी बॉडी के पार्ट्स हैं अगर वो प्रॉपर फॉर्म में हैं अगर वो फिट है ना तो उन सभी का जो एक कॉम्बिनेशन मनेगा उसी को बॉडी कंपोजिशन बोलेंगे बैन मस्कू कॉम्परेंट्स हैं हेल्थ के तो हमने कॉम्परेंट्स देख लिए हेल्थ के फिजिकल फिटनेस के और वेलनेस के तो तीनों को आप अलग-अलग याद रखेगा अब अगला आ जाता है अपने पास इंपोर्टन टॉपिक ही है ट्रेडिशनल स्पोर्ट्स और रिजनल गे हैं तो वहां के गेम्स को भी हमें प्रमोट करना चाहिए और अगर हम इस तरह के ट्रेडिशनल गेम्स को खेलते हैं तो इससे ना सिर्फ बच्चे मतलब फिजिकली फिट रहते हैं जबकि ओल्ड मेंबर ऑफ दे कम्यूनिटी जो रहते हैं वह भी इंस्पायर होते हैं अप गेम्स हैं और ट्रेडिशनल गेम्स की एक और खासेत यह होती कि अगर यहां पर प्लेयर आउट हो जाता है तो उसको एक और चांस देते हैं आतो आता है यहां पर गिल्ली डंडा खेल रहें ठीक है आउट हो गया कोई नहीं वापिस उसकी चांस आजाएगी है ना तो क्या सब्सक्राइब होती है अब भारत के अगर हम इंडीजीने से स्पोर्ट की बात करें तो हम अगर वेदिक टाइम से भी देखे तो वहां पर भी आपको आर्चरी है ना यह चैरियट रेसिंग चैरियट मतलब रत की रेसिंग योग स्विंग यह सब आपको देखने को इपेंडेंस के भी बात टीम इंडिया ने बहुत अच्छा पर्फॉर्मेंस किया है इवेंट्स लाइक होकी क्रिकेट शूटिंग रेस्लिंग टैनिस ने भारत ने बहुत अच्छे परफॉर्म किया है यहां तक कि जो सरकार है वह कबड़ी और खोको जैसे खेलों को भी ब पूरे जो भारत के कंपोसिट कल्चर उसको प्रिजर्व किया जा सके बढ़ते अब आगे और यहां पर कुछ प्रशने तो आप स्क्रीन को पॉस्ट करके इनका अंसर कर सकते हैं तो अपनों ने पांच इसके पड़ेते फाइव एस देन उसके बाद सिंक्रोनाइजेशन को एक और हम क्या बोलते तो इसको पन कॉडिनेशन वोलते हैं तेंसके बाद अपने पास आजाता है सपलने इसको पन फ्लक्सिबिलेटी बोलते हैं पर संट इन है इन सभी सब्सक्राइब कमबाइब कर देंगे तो कर जाएगा कंप्लीट बोर्डी का कम पोजिशन एसके बात ये मॉमेंट को ग्रेटर एंपलिट्यूड और रेंज से तो इसको पन क्या बोलते हैं इसके बाद एक बाद की बोड़ी की जिस्टे और रेजिस्टन्स तो इसके बाद आ जाता है एम क्या होता है हेल्थ रिलेटेड फिटनेस का इस तो प्रिवेंट डीजिजीज थिक तो वही importance of health यहां पर पूछा गया है आप से तेन उसके बाद discuss करने आपको healthy diet as the component of positive तो यहां पर थोड़ा सा question को tweak करा गया है जहां पर आपको diet का importance बताना पड़ेगा तो definitely diet का importance क्या होता है diet का importance ही रहता है कि अगर आप अच्छा खाना घाते हो तो इससे आप के body के अंदर जो disease है वो prevent होती है immunity बढ़ती है healthy lifestyle promote होती है और at the end of the day आप health wellness और physical fitness को attain कर पाते हैं एक five mark वाला question आपके लिए प्रशने कि आप physical fitness से क्या समझते हैं आपको components बताना है तो फिजिकल फिटनेस जो भी अपने डेफिनेशन देखी एक capacity होती individual की to remain fit और वह वाली पूरी इसके बाद आपको फाइव वो जो components फिजिकल फिटनेस के हो लिखने है याना strength, flexibility, endurance, speed, co-ordinative abilities वो सब यह अपने पास five components है ठीक है तो आपको इसको mention करना है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के इंदर हम physical education के six chapter test, measurement and evaluation को पढ़ने वाले हैं तो दोस्तों हम देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के इंदर हम बहुत कमाल दमाल तरीके से इस chapter को पढ़ने वाले है जाते कुछ important question को भी हम आप पर solve कर देंगे जिनके exam मैंने की probability बहुत ज्यादा है तो आई अब हम start करते unit 6 of the physical education को तो इस unit का नाम है test measurement and evaluation सबसे पहले हम देख लेते हैं कि क्या unit contents है तो जो अपना सबसे पहला topic है वो है concept of test measurement and evaluation सेकिन हमें पढ़ना है क्या classification test का physical education and sports के अंदर तें फिर हम देखेंगे कि test को कैसे administer किया जाता है क्या various guidelines है तो start करते हैं सबसे पहले concept of test से तो देखो test basically कैसा tool होता है जिसकी मदद से हम किसी भी individual की skills को knowledge को और उसके aptitude को attitude को हम यहाँ पर क्या कर लेते हैं capture कर लेते हैं और इसी चीज़ को हम test बोलते हैं तो यहाँ पर मैंने आपको इसकी दो definitions दे रखें दोनों में से आप कोई से भी definition यूज कर सकते हो second definition में यह बोल रखा है कि test कैसा tool है जैसे हम किसी भी individual की performance को quality or reliability को evaluate करते हैं then next आ जाता है अपने पास measurement ठीक है तो measurement मतलब क्या हो जाता है basically collection of data and information तो जब हम किसी की भी skill या उसकी level of fitness का data collect करते हैं तो इसको अपन measurement बोलते हैं इसके भी definition दे रखी है दूसरी definition में भी यही बोल रखा है कि it is basically collection of data about the performance or task then next आ जाता है मेंने पास evaluation evaluation मतलब क्या होता है इसके अंदर हम systematic determination करते हैं subjects का हम बताते हैं कि क्या उनकी merit है क्या उसका significance है और क्या उसका worth है और यह सब किया जाता है किसकी मदद से एक standard जो set of data रहता है उससे हम इसको compare कर लेते हैं अब देखो कर हम बहुत ही आसान भाषा में इसको समझें तो for example जो आपकी exam होती है उस exam में क्या होता है वो जो आपका paper है exam का paper वो क्या होगा basically आपका एक test हो गया then उस test के बाद क्या होगा आपके marks को measure किया जाएगा है ना तो वहाँ पर आपको पता लग जाएगा कि आपके 100 में से 60 marks है 80 है 100 में से 100 है फिर last में आपका evaluation होगा एक report card बनेगा और report card के अंदर क्या होगा हर एक subject के लिए आपको grade दे जाएगी कि अच्छा अगर आपके 90 plus marks है तो आपको a plus grade मिलती है अगर आपके 80-90 के बीच में marks हैं तो आपको b grade मिलती है a grade मिलती है तो evaluation में क्या हो रहा है हमने पहले के standard बना रखा है कि भाई 90-100 के बीच में marks है तो a plus हो जाएगा तो अब उससे हमने compare किया आपके marks को कि भाई इसके 89 marks आ रहे है मतलब 80-90 वाली bracket में ही है तो इसको a grade दे तो इससे हम objectives बना सकते हैं अपने curriculum के या फिर sports के भी इसके बाद इससे हम किसी भी player को select कर सकते हैं जैसे आपने देखा होगा एक yo-yo fitness test होता है cricket के अंदर तो उसमें क्या होता है हम किसी भी cricket खिलाड़ी के fitness को पहले ही जान लेते हैं कि यह खेलने लाइक है या नहीं है नह अच्छे से नहीं पढ़ाया है इसके बाद क्या है know the capabilities and capacities abilities यह सब आप किसी भी player की पता लगा सकते हो अब आ जाता है वैसा classification of test तो देखो सिक्षा के शेत्र में यह जो test रहते हैं चार प्रकार के आपको देखने को मिलते हैं एक होता है diagnostic test एक होता है formative test benchmark test and summative test इसको याद रखना सीधा सीधा प्रश्ण आपकी परिक्षा में आ सकता है कि कितने तरह के test होते हैं तो पहला आजाता है अपने पास diagnostic test diagnostic test के अंदर हम क्या करते हैं हम किसी भी student की level को पता लगाते हैं कि भाया course चालू होने से पहले बच्चे का कितना level है जैसे आपने देखा होगा कभ लेशा यह जो बच्चा आ रहा है किस लेवल का है अगर सीधा चाटी में रखो अगर पांचे वी तथा तो इसको पांचमी में रखो ठीक है तो इस तरह सा टेस्ट लिया जाता है तो इसी को बन डेयाक्नॉस्टिक टेस्ट बोलते हैं ठीक है तो याद रखना हमेशा कब ल तो आप उसको दो तिन बॉल्स फेक होगे उसको बेटिंग कर वह गए उस लेवल कर नहीं होगा तो फिर आपको उस उस इसाब से आपको उस पर काम करना पड़ेगा ठीक है तो यह होता है अपना डाइगो डाइगनोस्टिक टेस्ट तो इसको टीचर सी उस करते हैं जिससे उ आपकरने वाला पार्ड आप अब टीचर ने रहा कि भाइस अफेक्शल तो इन सबी को आ रहा है यह कर रहे हैं अच्छा स्कोडर करें लेकिन अनलेटिकल मैं फसर हैं तो तो फिर टीचर क्या करेगा और यही टूल आपको मतलब हैप कर सकता है पैरेंट्स को भी याना वो अभी अपने बच्चों के लेवल को पता लगा सकते हैं और फिर उस हिसाप सुन की कोजिंग लगवा सकते हैं कि अच्छा भाई तो मैच में वी के जा बेटा पहली फुरसत में कोजिंग लगा ले इसके बाद सेके नहीं पास फॉर्मेटिव टेस्टिंग तो तो इसमें क्या होता है इससे टीचर को पता लग जाता है कि भईा मटेरियल की क्वालिटी किसी है मतलब जो मैंने आपको कंटेंट डिलिवर किया है क्या उसके बेसिस पर अंसर कर पारे हो नहीं कर पारे हो तो फिर क्या वह एक फीडबेक मेकानिजम की तरह सर्वोग हो और अगली class में फिर उस चीज को cover किया जाएगा ठीक है तो यहाँ पर एक flow chart है इसको आप बिल्कुल अपनी exam में बना किया सकते हो कि कब इसको किया जाता है तो throughout the course क्यों किया जाता है ताकि भाई साब अगर कोई gap रह गई हो ठीक है जैसे मैंने कुछ चीज पढ़ाई test लिया test में आप कुछ चीज नहीं आ रही है तो वो जो gap है उसको में अगले वाले lectures में क्या कर सको fill कर सको improve कर सको और कैसे लिया जाता है तो यहाँ पर approaches that support specific student तो students के साब से जैसे अगर nursery class के बच्चे हैं तो audio video testing क्या होता है इस तरह के test को conduct किया जाता है जब एक complete unit खतम हो जाती है ठीक है इसके पहले वाला जो test था वो तो unit के दोरान हो रहा था ना ताकि उसमें क्या हो improvement हो सके तो benchmark testing क्या होती है यह after complete course मतलब जैसे आपका वह एक unit खतम होगी उसके बाद इस test को लिया जाएगा और इससे teacher को पता लगेगा भाई साब जो मैंने पूरी unit पड़ा दी है वह इस बच्चे को समझ में आई है फिर नहीं आई है क्योंकि आगे हो सकता है कि उस unit का कहिने का काम पड़े तो अगर आपको वह वाले concept यहीं पर clear हो जाएंगे तो आगे आसानी रहेगी ठीके अभी पूरा क्रस्स कतम नहीं हुआ है अभी क्या होओ एक उनिट का थम है तो अभी तक हमने क्या पड़ा फॉर्स वाला टेस्ट तो तब ले लिया जाता है पूरा कोड़ चातम हो गया उसके बाद बिल्कुल लास्ट में जो final टेस्ट होता है कब लिया जाता है बिल्कुल end of the period पे क्यों लिया जाता है ताकि पता लक्स है कि पूरा कोर्स इस बच्चे को समझ में है और कैसे लिया जाता है तो वही बहुत सारे तरीके हो सकते हैं लेवल के साथ से आप टेस्ट को लेंगे तो पिजिक लिए फाइनल चेक है और इसमें सब कुछ कवर होता है अब आप से दिफरेंस सब्सक्राइश को कैसे अड्मिनिस्टर किया जा जाता है उसका क्या-क्या-फाइदे हैं तो पाच components होते हैं Physical Fitness Test Administration के पहला component होता cardiovascular endurance cardiovascular में क्यों होता है आपका heart plus lungs दोनों मिल के कितना best तरीके से कोडिनीट करते हैं उसी को cardiovascular fitness बोलते हैं जैसे जब आप दोड़ते हो jump मारते हो है नद तब आपके heart लंग्स दोनों साथ में काम करते हैं और आपकी आपकी बॉडी तक oxygen पहुंचाते हैं आपकी बॉडी के अंदर energy आती है और फिर आप अपने काम को बहुत इच्छे से कर पाते हैं तो यह होते ही cardiovascular endurance ठीक है तो बॉडी के ability जब आप exercise कर रहे हैं जैसे running, jogging, swimming, cycling तो तब आपकी cardiovascular fitness काम में आती है वेरियस टेस्ट होते हैं जैसे एक Harvard step test रहता है जिसके अंदर एक block लेते हैं उस block के उस उपर आपको चड़ना है उतरना है या फिर एक bench ली उस bench पर आपको चड़ना है उतरना है चड़ना है उतरना है पांच मिनिट का timer लगा देते हैं जित्ती बारा bench पर चड़ोगे उतरोगे वह आपका score हो जाएगा तो यह सारे test लिए जाते हैं किसके लिए cardiovascular endurance के लिए यह पहला component है second component हो जाएगा बैसा muscles की strength है तो muscles की strength क्या होती बेसिकली यह एक ऐसी ability होती आपकी body के जिससे आप किसी भी resistance को overcome कर पाते हो for example यह जो remote है मुझे इसको उठाना है यह resistance नीचे की तरफ लगा रहा है लेकिन मुझे इसको उपर ले जाना है तो किस factor की मदद से मैं काम कर पाऊंगा अपनी body के strength है तो यहाँ पर basically हम बोलते है कि यह है आपकी body की power है ना और कौन-कौन से चीजें जिससे आप strength को measure करते हो कौन-कौन से वो टेस्ट है तो एक होता है push-up test है जमीन पर लेटना push-up लगाना जैसे यहाँ पर यह जो लेडी है modified push-up लगा रही है तेन फिर pull-ups करना pull-ups करना weight lifting करना भाई वजन उठाना dumbbell लग सके ठीके for example भाई आप दोड़ रहे हो तोड़ते दोड़ते ठक गए हापने लग गए लेकिन उस टाइम फे भी अगर आप अपनी body को push कर पा रहे हो कि नहीं भाई भी एक और राउन माल लूगा मैं तो उसको अपना endurance से stamina बोलते हैं और इसको test हम कैसे करते हैं कि आप कितने sit ups कर पा रहे हो कितने push up कर पा रहे होостकर कितने pull ups कर पा रहे हो कितने dog पा रहे हो सारे कर पा रहे हो तो वह सारे इसको test हो जाएंगे तरन अगला जाता है flexibility na flexibility मतलब tasting range of motion आप के joint कितना range of motion उसमें है इसकी लिए various test हैं जैसा sit and reach test है इसमें आप क्या कर एक box लेक्स ले को greater rate okay two test basic test रहते हैं जो कि आपकी flexibility को मेज़र करते हैं test करते हैं फिर body composition मतलब क्या होता है आपके percentage of body weight रहता है या फिर आप इसको दूसरी भाशना में ब现在 सकते हैं कि यह क्या रहता है यह आपका fat रहता है as compared to bone muscle ligament desc. ठीक है, मतलब पूरी बॉडी का composition जिसमें आपके सारी body parts आयाते हैं, अब कैसे आपको पता लेगा, कि आपकी body एगदम मस्त form में है परफेक्ट वर्म में है तो इसके लिए आप BMI टेस्ट ले सकते हैm बियमाई होता है, body mass index जिसके अंदर हम क्या करते हैं, height को measure कर सकते हैं, जैसे हैं यह पर यह doctor मनम क्या कर रही है, इसकी height को measure कर रही है, नीचे इसके weight को measure किया जाएगा, फिर weight in kg लेते हैं, height को meter में measure करते हैं, weight divided by height in meter square, वहाँ से आपकी बीमाई value निकल के आती है, body mass index value, तेके फिर इसकी various range रहते ह तो इसका मतलब होता है कि आप अंडर वेट हैं 18.6 से 24.9 आती है तो इसका मतलब हाँ आप नॉर्मल है तेन 25 से 29.9 आप ओवर वेट हैं और 30 के उप पर भाई सब आप मोटे हैं बर देवन आगे कुछ अब हम है ना वो जो टेस्ट के तरीके हमने देखे थे फॉर मेटी और व सब्सक्राइब क्या होती है बॉड़ी मास इंडेक्स फॉर्मूला क्या होता है तो यह भी हमने देखा था वेट होता है आपका केजी में मतलब वेट ऑफ बॉड़ी डिवाइट इन मीटर और उसका स्क्वाइट नमबर डी हावर्ड स्टेप टेस्ट में जर करता है मैं इसमेट्टिव फॉर्मिट्व तो उपने पड़ी थी डिस्क्रिप्टिव कोई टेस्टिंग नहीं है ठीके पाचवा प्रशने के विस टैप आफ टेस्टिंग टिपिकली एप अपन स्स्टार्टिंग में क्या हम करते हैं तो यहां पर आपसे पूछा जा सकता है कि आप ट बताना है बॉडी कंपोजिशन है ना एंडूरेंस काडियोवर्सक्यूलर वो जो पांच हमने देखा एज इस आपको यहां पर उसको लिखना है एक प्रेक्टिस प्रशन आपके लिए यहां पर लिखावाई के रवी शंकर नाम के फिजिकल एडूकेशन के टीचर है और वो क सकते हैं क्या सब्सक्राइब कर पुशम स्ट्रेंथ कर सकते हो उसकी प्रॉषण करते हैं उसकी प्रोसीजर नियूं से ल्ख सकते हो और आपका काम हो जाएगा और स्कूरिंग कैसे होगी तो पुष ऑप In bubbles मिनिट नमबर ऑफ पुल अपस इन वन मिनिट वही आपका स्कोर हो जाएगा तो इसको आप अटेंप्ट करना कॉमेंट बॉक्स में इसका अंसर करना मैं आपके सारे अंसर को चेक करें नमस्कार दोस्तु मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ब पंडामेंटल्स ओफ एनटॉमी और फिजियोलोजी इन स्पोर्स तो यह जो यूनिट है वह कंप्लीटली भाइलोजी के उपर बेस्ट है हाला कि हमें एक फाइन बैलेंस बना के चलना पड़ेगा बायोजी और फिजिकल एडूकेशन के अंदर तो सबसे पहले देख लेते सिस्टम के क्या फंक्शन सोते हैं कैसे बोन्स को क्लासिफाइब करते हैं तो यहां पर भी हमें द्यान रखना पड़ेगा कि बहुत ज्यादा बायोजी में ना घुज जाएं इसके बाद हम देखेंगे फंक्शन इन स्ट्रक्चर ऑफ दे सर्क्यूलेटरी सिस्टम और हार् जिसके अंदर आपका सिस्टम, और गेंस, टिशूस यह सब आ जाते हैं यह जो वर्ड अनॉटॉमी है इसको डिराइब किया गया है एक ग्रीक शब्द अनॉटॉम से जिसका मतलब होता है डाइसेक्ट या फिर किसी भी चीज़ को कट अपार्ट कर देना जैसे आपने सुन अनॉटॉमी एक ब्रांच और बाइलोजी जो कि डील करती है इंटिफिकेशन और डिस्क्रिप्शन ऑफ इंटेनल बॉडी इस्ट्रॉक्चर ऑफ इन ओर्गनिजम या लिविंग बिंग तो आप इस वाली डेफिनेशन को अपनी परिक्षा में लख सकते हैं कि अनॉटॉम टो जितने बी ओर्गन से मारी बॉडी के अंदर उन सभी का डीटेल डिसे और उसके स्ट्रक्चर का शेप का साइस का कितना उसका वेट है उन सभी को मैंनो और अनॉटॉमी बोलेंगे जैन्सके बात नेक्स शब्द फिजियो लॉजी मतलब क्या होता है यह डिराइब किया करता है function and activity of all the system ठीक है तो anatomic में अंदर क्या देखा था इस्ट्रक्चर देखा था जब कि हम फिजियोलोजी के अंदर क्या देखेंगे उसी सिस्टम के function को देखेंगे कि क्या-क्या function से उन सिस्टम के और उनके बीच में क्या एक mutual relationship है जैसे हार्ट लंग्स का क्या relationship है तो इसको में पर देखने वाले इन फेक्ट इस तुड़ी ओफ ऑल दी mechanical physical biochemical processes जो की एक human life को support करती है उन सभी के study को यहां पर क्या बोल जा जाता है physiological study या फिर human physiology अब हम देख लेते हैं क्या importance होता है anatomy physiology पढ़ने का तो अगर किसी athlete को उसकी anatomy physiology के बारे में पता है तो हम या फिर वो जो athlete अपनी body को और बहतर तरीके से समझ सकता है वो अगर कोई sports injuries हो सकती है उसको आगे future में तो उसको अभी से प्रिवेंट कर सकता है यहां पर यह help करेगी उसको in designing a physical fitness program उसको पता है कि मेरे body का structure कैसा है तो उस तरह से वह अपने fitness program को design करेगा तैन उसके बाद rehabilitate by chance कभी ऐसा हो जाता है कि उसको injury हो जाती है तो फिर किया जा सकता है किसी भी match के पहले यहां पर individual को पता लगेगा कि हम सभी डिफरेंट है और इंडिविजुल differences exist करते हैं और उस हिसाब से train करने के अवशकता है and then एक healthy body maintain करने में मदद मिलने वाली है इसके बाद the total nine organs हमारी body के अंदर होते हैं nine organ systems होते हैं जिसके अंदर आ जाता है अपने पास skeletal system glandural system जिसके अंदर सारे आपके glands आ जाते हैं जिसे pituitary gland thyroid gland muscular system excretory system जहां से हम सुबह सुबह waste products को बाद निकालते हैं then circulatory system पूरा blood वाला then reproductive system system जिससे human being reproduce करता है then respiratory system जिसे हम सांस लेते हैं digestive and nervous system तो उसके अंदर मैंने तीन systems को highlight कर रखा जो कि हमें अपने syllabus के अंदर पढ़ने हैं तो वह पहला आ जाता है अपने पास functions of skeleton system classification of bones and types of joint तो अब इस वाले टोपिक में में ध्यान रखना पड़ेगा कि हम बहुत जदा डीप biology में ना गुज जाए और हम physical education के perspective से इस वाले चेप्टर को देखें तो एर देखो skeleton system जो रहता है ना basically बोनी framework ना बोनी framework मतला बहुत सरे bones से मिलकर बनावा रहता है और total bones अगर human body के अंदर हम देखें तो 206 होती है और अगर एक बच्चे के अंदर देखें तो 300 होती जो कि बात में जैसे से बड़ा होता बोन्स जुडती जाती है और वह फाइनली 206 रहती है क्या यहां पर functions होते हैं direct question आ सकता है यहां storage facility जैसे ribs lungs को store करते हैं and then blood cell का production बोन मेरो अपने सुना होगा तो वह भी यहां पर skeleton system का यह काम रहता है अब जो skeleton system is commonly 2 categories में divide कर सकते हैं एक होता है अपने पास axial skeleton और एक होता है अपने पास appendicular skeleton axial skeleton में कौन-कौन सी bones आती है आपकी इसकल आ जाता है तैन आपका इस्ट्रीनम आता है तैन आता है आप पर ribs मतलब आपकी यह lungs के उपर वाली जोड्यान रहती है यह सब आपको यहां पर देखने को मिलती है चुकि axial skeleton है आप बोल सकते हो आपके उपर उपर वाला पार्ट तैन appendicular skeleton के अंदर क्या आ जाता है आपके limbs आ जाता है ना मतलब हाथ और पैर की हड्या यह appendicular bones होती है अगर आप इन सारी bones का सम कर लोगे तो 206 आपको देखने को मिलेगी तैन अगर हम बॉन्स को classify करें तो पहला आ जाता है लॉंग बॉन्स ना लॉंग बॉन्स नाम से पता लग रहा है कि यह क्या हो गई लंबी लंबी जो हड्या रहती हमारी body के अंदर उसको अपन long bones बोलते हैं और इसका क्या का फाइदा होगा पहली बात तो यह हमारी पूरी body को कि structure प्रवाइट करेगी और दूसरा ही कि मुमेंट में हमारी मदद करें जैसे हातों की हड्यां पैरों की हड्यां ठीक एक्जामपल आप दे सकते हो जैसे humor फीमर इन सभी के आप पर आप जब डाइग्राम में देखों तो अगर आप एकदम बाइलोजी वाले बच्चो तो तो एकदम डीफल एक्जामपल देते ना और बाइलोजी से अगर आपका दूर दूर तक नाता नहीं है तो जो common हड्यां होती है उनका एक्जामपल देते ना तिन सेकिन आजाता है इपने पास short bones नाम से पता लगता है यह क्या होगा बहुत short इनका structure रहेगा क्यूब लाइप इनका shape रहता है और यहां पर यह क्या करती है यह अपनी body को stability और support प्रोवाइट करती है और कुछ motion करने में भी हमारी मदद करती है यहना short bone कहां पर आ जाएगी आपकी जिसे कान की अड़ियां यहना हातों की यहां पर यह carpals वगेरा तो यह सब short bones के अंदर आपकी आजाती है यहां पर लिखावा भी है skeleton के अंदर carpals of the wrist and tarsal of the ankles तो यह आपको tarsal भी देखने को मिलेगी image में और carpals आपको यहां पर image में देखने को मिलेगी then इसके बाद next आ जाती flat bones नाम से पता लग रहा है एकदम flat जो कि thin flat और usually curved रहेगी और यह क्या है यह एक large surface provide करती है muscles के attachment के लिए और यह internal organs को भी प्रोटेक्ट करती है example के तोरपे आपकी जो इसकल है ना curve है और flat है then इस तरह से आप इसको example दे सकते है एक तन irregular bones नाम से पता लग रहा है complicated इनका shape रहेगा थोड़ी सी spongy है रह सकती है and यहां पर covered रहती है thin layer of compact bone ठीक है example आप इसमें दे सकते हैं vertebrae ठीक है तो आपके vertebrae रहते है वो and the bones of the skulls is skulls के अंदर की जो bone है ठीक है यह सब irregular bone के अंदर आ जाती है then आ जाता है अपने पास सिस्मॉइड bones तो आपको mainly जो major round bones रहती है और एकदम इस सीशम है ना जो आपका सीशम रहता है उसके सीड की तरह रहती है तो जो आते हैं अपन तिल जिसको अपन कंजूम करते हैं तो तिल जैसा यह रहता है इसलिए अपन इसको सीशम बॉइड बोलता है ना यह जो bones है यह आपको tendons में देखने को रहती है जैसे example के तौर पर आजाएगा आपके tendons के associated रहते हैं आपके feet, hands and knees के असपास तेन फिर आजाता है sutural bones sutural bones बहुत ही small bones रहती है और यह आपके sutural joints रहते हैं वहां पर यह located रहती है तेन यह जो number of sutural bones हैं यह वेरी करती है considerably because different people have different number of sutural bones ठीक है तो आप थोड़ा से एक basic अंदाज आप इससे ले लेना next आ जाता है अपने पास joint ठीक है तो joints बहुत ही आसान है जहाँ पर दो हड्या मिलती है उस जगे को हम joint बोलते हैं एक network रहता है complete tendon ligament cartilages का then junction at which the two or more points are joint is called a joint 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 की definition आ जहाँ तो बोलते हैं कि एक ऐसा junction जहाँ पर दो हड्या मिलती है उसक सीधी रहती है ना तो आप कैसे यूं कर पाते हैं तो अगर आपको कुछ भी moment करना है जैसे मुझे wrist का moment करना है elbow का करना है तो सब joints की मदद से होता है types of joints देखें तो जो study of joints से उसको हम बोलते है anthology and joints को classify किया जाता है structural और functional basis पे तो सबसे पहले अगर आपन देखते हैं पह मुवेबल ठीक हो तो यहां से directly clear हो रहा है कि इसमें क्या होती बॉन्स ट्यार held together and यह मुव नहीं कर पाती है तो सिंस पूंस मुव नहीं कर पाती है तो इसको पन क्या बोलते हैं इम्मूवेबल जैसे joints जो कि आपके स्कल में रहते हैं इसकल के joints को मुव नहीं कर सकते कि उत यहां पर आप डाइग्राम में देख सकते हो यह रिप्स के आसपास के जो मौंस रहते हैं यह सब आगती है आपकी slightly movable joints के अंदर तेन फिर score further दो parts में divide किया गया है साइन क्रों डॉइस एन एक और आजाय का अपने पास सिंपेसिस ठीक है तो इतना डीटेल में में जाने की कुछ खास हवश्रकता नहीं है जो biology वाले बच्चे उसको देख सकते हैं ठीक है वरना एक्जाम में आपके सीधा प सब में slightly movable joints आपको देखने को मलते हैं फिर तीसरे और सबसे important है जहां से direct question आपकी परिक्षा में आते हैं और यह हैं आपके freely movable joints है इनको अपन साइनोवील joints भी बोलते हैं और इनको आप जरूर से याद रखना ना पहला आ जाता है gliding joints तो यह जो joints रहते हैं मूव अगें joint क्योंकि इसके अंदर एक बोन दूसरी बोलाउन के उपर glide करती है तो इसके बाद नेक्स्ट आजाता है हिंज joint हिंज कहां पर रहता है दरवाजे में अपने देखा होगा पीछे कबजा लगावा रहता है उसी को अपन हिंज बोलते हैं तो हिंज joint के अंदर क्या होता है basically one end of such joint has a concave shape तो एक end इसका कैसा रहेगा concave shape का रहेगा while other has convex shape तो यह कहें डाग्राम आप एक्जाम में बना क्या सकते हो जो सब्सक्राइब में बनावा है एक end is concave एक end is convex और इसके करण moment possible हो पाता है एंड इसके example क्या हो जाएगा आपका elbow ठीक है तो condyloid joint condyloid joint similar रहते हैं almost hinge joint से लेकिन इसमें जो moment रहता है ना वो दोनों प्लेंस पहों जाता है आपका एंड इसके कारण आप flexion extension और circular motion कर पाते हैं ठीक है में तो आप धियान रखना कि candle condyloid joint रहते हैं इसमें circular moment भी पॉसिबल रहता है जैसे कलाई के यहां पर जो जॉइंट है जिससे आप circular moment कर पा रहे हो इसको आप mention कर सकते हो फिर आजाता है अपने पास saddle joint saddle joint क्या होता है यह आपको flexion extension तो करने देता है फ्लेक्शन मतलब आपकी bones को chest के पास मिलाना extension मतलब आप chest से दूर ले जाना तो flexion extension तो आप कर पाऊगे लेकिन आप इसमें rotation नहीं कर पाऊगे ठीक है और example के तौर पर आपका जो थम का इसका example हो जाएगा shoulder वाला joint है ना 360 degree moment आप कर सकते हो फिर पाइवर joint क्या होता है rotatory moment जैसे आपकी गर्दन है ना यहां पर diagram आप इस तरह का बना सकते हो तो rotatory moment इसमें possible रहता है और example आजाएगा आपका नेक बढ़ते आगे अब next topic अपने पास function in structure of circulatory system या heart अब यहां पर आ जाता है तो circulatory system क्या होता है group of organ रहता है जो की blood को circulate करता है और जितने भी nutrients रहते हैं जैसे amino acid electrolytes oxygen carbon dioxide hormone इन सबी को क्या करता है वो एक part of body से दूसरे part of body तक पहुचाता है अब यह vast network of organs है blood vessels है जो की delivery system की तरह काम करते हैं और कहींने कई waste को remove करने में भी मदद करते हैं circulatory system को mainly दो parts में divide किया जाता है एक होता है pulmonary circuit यह आपने पढ़ा है class 10th के अंदर ठीक इतना detail में आपसे शायरी पूछा जाए है physical में तो सो दो parts में divide किया जाता है एक है pulmonary circuit है और एक है अपने पास systematic circulation pulmonary circulation में क्या होता है अपका heart lung से connected जब रहता है ठीक है जब heart and lung के बीच में वह हो रहा है एक्षेंज हो रहा है तो उसको अपन बोलते pulmonary ठीक और यह क्या होता है है it is for oxygenation जबकि systematic circuit में क्या होता है जो heart से पूरी body का connection रहता है तो इसमें आप बस blood को क्या करते हो transfer करते हो distribute करते throughout the body यह tissues तो उसको अपन बोलते सिस्टेमेटिक दो parts में divided है इसके बाद आगे पन चलते हैं structure अगर हम देखे circulatory system का तो तीन में parts है heart then blood vessels and blood itself heart जो रहता है को लो मस्कूलर कौन शेप और रहता है तो यह मैंने जो इमेज बना रहे कि इसको बिलकुल अपनी परिक्षा में बना सकते हैं तो यह क्या एक होलो जिसके बिना आप जी नहीं सकते हैं तो दिल धड़कना बहुत जरूरी है जैसे दिल धड़कना stop होता है तो आदमी खतम हो जाता है नो इस दी ओनली ओर्गन ऑफ दी सर्कूलर इस दी ओनली ओर्गन of the circulatory organ heart is responsible for pumping blood तो blood को pump करने का काम कौन करता है है हाट करता है हाट लोकेटेड रहता है जस्ट अंदर रिप के चना तो रिप केज के जस्ट अंडर आपको हाट देखने को मिलेगा and between the lungs and inclined towards the left हमेशा है आपको याद हुगा कि हाट कौन से साइड में रहता है लेफ्ट इन साइड में आपको देखने को मिलता है इसका वजन तीन सो ग्राम के असपास रहता है तेन एक दिन में हार्ट beats about 15200 टाइम ठीक है तो जनरली एक मिनिट में 72 टाइम और एक दिन में 15200 बार आपका जो दिल हो धड़कता है हाट का अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें तो हाट इन क्लोस होता है एक आउटर लेयर में जिसको हम पेरी काडियम बोलते हैं अंडर दिस लेयर हाट मसल्स जिसको हम मायो काडियम बोलते हैं वह सिटुएट रहती है अगर गलती से आप से एमसी को पूछ लिए जाए तो चेंबर से रहते हैं उसको वेंट्रीकल बोलते हैं यहां पर मैंने मेंचिन कर रहा है लेफ्ट याप को लाग करता है डवनेर करने के लिए ठीके अब बलड वेसल वापिस आप तीन तरह के पढ़ेंगे एक और यार्ट का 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 रहता है यह बलड को हार्टसे दूर ले जात है तो इसका मतलब वह ब्लड oxygenated रहेगा थोड़ा हो डीटेल में कर आपको जानना है तो जो रहती है एकदम ठिक रहती है और ज्यादा प्रेशर इसमें रहता है तेन फिर नेक्स आजाता है अपने पास वेंस क्या करती है जो पूरी बॉडी का ब्लड है उसको हार्ट में रहती है और यह जो ब्लड वेसल रहते हैं यह आपके टिशू के बहुत ज़्यादा करीब रहती है तो एकदम पतली रुपली रहती है और इसका बहुत ही बड़ा सा नेटवर्क रहता है जो की पूरी बॉडी में फहला रहता है इसका काम रहता है गैसेस को और इसका रहता है वेस्ट प्रोडक्ट को एक्सक्रीशन वाले सिस्टम तक पहुचाना तो यह काम भी किसका रहता है बलड का अब बलड को और हम तो चार पार्ट में इसको डिवाइट कर सकते हो रेड बलड सेल्स चो कि क्या करते हैं ऑक्सिजन करी करतें टिशू तक बलड को क्लॉट करने में यूज होते हैं यह से आप ख्यलते घिर गये आपका गुटना चल गया हाथ चल गया तो वहां पर आपने देखा हो कि कुछ समय बाद एक पपड़ी जयाती है तो वह प्लेटले जमाने का काम करता है एं प्लास्मा जो रहता है वो क्या रहता है वह आपके blood के cells में nutrients में waste products को एक पार्ट से दूसरे पार्ट तक carry करता है तर इसके बाद अगर हम circulatory system के function देखे तो पहला इसका function है transport करना ठीक है हमने देखा यह के blood के tissue मतलब blood को पहुचाता है almost हर एक body के tissue तक और waste products like carbon dioxide इंसारी चीज़ों को remove भी करता है body से then protect करता है किस से तो body को various diseases से protect करता है हमारा circulatory system जैसे जो आपका WBC है यह ना वह आपको immunity प्रवाइट करता है तन इसके बाद regulation करता है तो एक ऐसा instrument है जो कि क्या करता है internal conditions को regulate करता है आपके stable body temperature को maintain करने में मदद करता जैसे कर आप लद्दाग जाएंगे ना वहां बहुत ज़्यादा थंड़े फिर भी आपको जो अंदर का system हो एक उसका average temperature maintain रहेगा ठीक है ते nutrition प्रवाइट करता है यह जो भी essential nutrients रहते हैं like vitamin mineral amino acids ना इन सभी को यह different different parts तक पहुचाता है ताकि आपकी body के अंदर energy बनी रहें नेक्स आ जाता है अपने पास function in structure of respiratory system तो respiratory system क्या होता है कैसा system रहता है जो कि आपको breathing करने में मदद करता है आपको सांस लेने में मदद करता है और basically क्या होता है इसके अंदर oxygen को लिया जाता है और carbon dioxide को बाहर छोड़ा जाता है इसमें क्या होता है structure of respiratory system देखें तो वही वापिस से बहुत डीप biology में नहीं जाना है basically अगर हम देखें तो इसको तीन पार्स में डिवाइट करते हैं पहला रहता है एर वे जहांसे आप सांस को अंदर खिषते हैं जैसे नोज हो गया माउथ हो गया तैन फार नेक्स लार नेक्स है लेकिन का प्रेंसियेशन कुछ और रहे था लेकिन मैं इसको इसको याद करने के लिए फार नेक्स है ना पिए याद रहता है फार नेक्स लार नेक्स तो इससे आप इस्पेलिंग घलत नहीं करोगे है ना तो यह अलाओ करता है एर को टू एंटर बोड़ी इंटू दी लंग्स ठीक करने के लिए जो मसल से इंपोर्टन जैसा आप यहां पर डाग्राम में देख सकते हो नीचे नीचे एक डाइफ्राम है ना वर्क्स टू पंप एर इन एंड आउट अफ दे लंग्स तो यह क्या करता है प्रेशर को एजस्ट करता है जिससे आपकी हवा अंदर और बाहर होत बहुत कम चांसे से कि इनका डीटेल आप से पूछ लिया जाए कि आप बताईए कि नोस क्या करती है और तो बहुत डीटेल में तो आने के चांसे बहुत कम है तो आप बस यह आदर रखना इस ट्रॉक्टर क्या है जिसके अंदर इन तीन पार्ट में आपसको डिवाइड कर करता है ठीक है तो जब आप इनहेल करते हो oxygen एंटर करती है लंग को और विच सप्लाइज इट टुद ऑर और ब्लड फिर क्या कर देता है पूरी बॉड़ी मुसको सप्लाइ कर देता है जिससे आपकी बॉड़ी को एनर्जी मिलती है एंड दन सी ओटू को एक स्ट्रीट करन इस वेट ऑफ ओल दी ओर्गेनाजेशन तो इनकी स्टडी है तो उप्शन नमबर दी तैन इट प्रोवाइट्स प्रोटेक्शन टू वाइटल ओर्गेंस क्या है वो इसके लेटल सिस्टम है तैन नेक्स आजाएगा सिस्माइड बॉंस और फाउंड इन रिस्ट में आपको मैंने जो आपको बुला था कि कभी कभार आपसे पूछ भी सकते हैं कि माउथ का क्या रोल है तो बता देना बाइसाब कि माउथ इसन ओरल के विटी है ना और यह रेस्पिरेटर सिस्टम का एक पार्ट है तेन मोस कॉमली जो मेजॉर्टी ओफ रेस्पिरेशन इस अचीव पाया नोस लेकिन माउथ को भी अपकापी कबार यूज कर सकते हो सांस को अंदल लेने के लिए तेन लेफ्ट एट्रियम का क्या फंक्शन है तो लेफ्ट एट्रियम रिसीव करता है ऑक्सिजिएट ब्लड लंग से और उसको लेफ्ट वेंट्रिकल में बेज देता है फिजिकल एडुकेशन के एड़् यूनेट फंडामेंटल ऑफ किंजिल ओजी एंड बायो मेकानिक्स को पढ़ने वाले हैं तो दोस्तों हम देखते हैं इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल नमाल को सॉल करने वाले जिनके एक्जाम में की बहुत ही जा फिर हम देखेंगे वेजियर्स प्रिंसिपल्ज और बायो मेकानिक्स तेन हम देखने वाले कौन-कौन से बॉडी मोमेंट्स रहते हैं एंड एक्से और प्लेंस के कंसेप्ट को में आपर देखने वाले हैं तो सबसे बहुत हम स्टार्ट करते हैं डेफिनेशन और इंपॉर तो जो इस तो इस पर क्या बोलने वाले तो इस पीसिकली देश्टी ऑफ मेकनिक्स ऑफ बोडी मुमेंट में चैल रहा है उसको यहां पर देखते हैं अब इस फिल्ड के अंदर जो यूमन एक्सपोर्ट्स रहते हैं या फिर जो एक्सपोर्ट्स रहते हैं वह स्टडी और एसस करते हैं कि कैसे जो यूमन बॉड़ी है वो मुव करती है और फंक्शन करती है और इसका क्या एफेक्ट परता है हमारी हेल्थ और प्रोड़क्टिविटी के उपर तो अब देख लेते हैं इंपोर्टेंस क्या है क्यों हम किन्जोलोजी को पड़ते हैं तो पहली बात यह प्रिपेर कर देता है कोचेस और फिजिकल एडुकेशन के टीचर्स को सेकिन यह प्रमूट करता है हेल्थ फिटनेस को क्योंकि किसी को भी अगर अपनी बॉड़ी के मुवमिंट्स के उसके अंदर भुम्रा नहीं खेल पाया था जो कि इंडिया का टॉप टीट्वेंटी गिंद बाज है और क्यों नहीं खेल पाया था क्योंकि वह इंजर हो गया था तो अगर प्रॉपर यहां पर नॉलेज रहती है का इंजलोजी की तो डेफिनिटली इंजरी इसको पहले ही प्रिवेंट किया सकता है रियावलेटेशन बाइस इंजरी है तो आप जल्दी से उबहर के बाहर आ सकते हैं अपने आपको जल्दी से ट्रीट कर सकते हैं तो खेल में नए-एक्टमेंट का डिवलोपमेंट होता रहता है और साइंटिफिकल इंप्रूव्ट इंप्रूव् तो यह दो शब्दों से मिलकर बनाएं बायू प्लेस मेकैनिक्स बायू मतलब होता है एक लिविंग और्गिनिजम्स और मेकैनिक्स मतलब होता है एक ब्रांच ओफ फिजिकल साइंस चोंकि डील करती है विदा फॉर्स एक्टिंग ऑने बॉडी इन इस्टेटिक और डाइनिम भी इस्टडी ओफ फोर्स एंड उनका क्या एफेक्ट परता है यूमन बींग के उपर मुविंग एंड इस्टाटिक कंडिशन में अब क्या-क्या फाइदे होते हैं और बायो मेकैनिक्स के तो एक प्लेयर को हम बहतर तरीके से सेलेक्ट कर पाते हैं तेन एडवांस कि आप किसी भी स्पोर्ट को खेल रहे होता कि आप लंबे समय तक उसको खेल पाओ जैसे क्रिकेट प्लेयर्स पांस दिन तक टेस्ट मैच कहलता है अब बहुत जादा उनको बैटिंग बॉलिंग सब कुछ करने पड़ती है अगर वो दिन बर बस ग्राउंड पर दोरते रह तो अल्मोस्ट सेम इंपोर्टेंस है जो कि अपनोंने काइंजिलोजी में इसके देखे थे अब आगे बढ़ते प्रिंसिपल सो बाइक बाइमेकनिक तो इसके अंदर में न्यूटन भाई के तीन लॉज देखने है तो पहला लौ रहता है लौ इनर्शिया इन इसको फॉर् प्लिस्ट थ्री लॉज उफ मोशन उन्होंने पब्लिश किये हैं यह जो इमेज है वाईजेक न्यूटन की है पहला लौ उफ मोशन है जिसको अपन लौ उफ इनर्शिया के नाम से जानते हैं तो यह बोलता है कि एनी ऑब्जेक्ट विल रिमेन इन इस पोजिशन अंटिल उसको अपन ने टेबल पर रख दिया है वो टेबल पर ही रहेगी जब तक कोई एक्सटरनल फोर्स पर अप्लाई नहीं होता ठीक तो रेस्ट वाली तो रेस्ट पर रहती है लेकिन अब बात आती है अगर कोई बॉडी मोशन में है तो आप तो बोलेंगे कि सर इस लोग के स आप से तो चलती रहनी चाहिए ब्यकुजश बोडी इन मोशन विल्रे Japanese लेकिन इस में एक्सटरनल फोर्स अप्लाई होता है वह एक्सटरनल फोर्स कौन से रहता है क्यों एक्सटर्नल फोर्स प्राइब और चाहिए उसको आपने स्लाइड किया यह रोल किया तो कुछ अगर position जो किसी भी object की position है वो rest में तो rest में ही रहना चाहेगी motion में तो motion में रहना चाहेगी inertia of rest inertia of motion तो जैसे ही आप यहां पर इस cardboard को एकदम खीच लेते हो तो coin rest वाली position में वो rest वाली position में रहता है और वहां पर गिर जाता है इसका एक और एक्जाइम्पल है जैसे बस में आपने बेटे हैं इनक ब्रेक्स लगे तो अब ही आपकी बॉडबी शे सब्सक्राइब है अब ब्रेक्स क्या है, इसका और इन्वर्सली प्रपोर्शनल उमीद है आपने पढ़ रखा होगा नहीं पढ़ रहा तो बता देता हूं यह ना डारेक्ली प्रपोर्शनल ने दो क्वांटिटी में मतलब एक बढ़ेगी तो दूसरी भी बढ़ेगी जैसे एक्जाम में अगर आपने हाड वर्क किया तो माक्स आटोमेटिकली बढ़ जाएंगे और इन्वर्सली प्रपोर्शनल मतलब एक की क्वांटिटी बढ़ा होगे तो दूसरे की क्वांटिटी कम होगी जैसे एक्जाम्पल के तोर पे अगर एक्जाम के तोरान अपने बहुत ज्यादा गेम्स खेले तो माक्स की कवांटिटी अपने अब डाउन हो जाएगी तो यह होता है डारेकली प्रपोर्शनल और इन्वर्सली प्रपोर्शनल यहीं से एक एक्वेजन निकल के आती है एक एक्वांस टू एम इंटू ए ठीक है फोर्स इक्वांस इंटू एक्सलेरेशन इसको आप याद र मिलेगा जैसे एक्वांपल के तौर पर अगर एक चोटी बॉल को आप मारोगे दूर जाएगी बड़ी बॉल है जैसे बोलिंग वाली बॉल है उसको अगर आप मारने कोशिश करोगे तो वहीं पर जाएगी कम एक्सलेरेशन उसको मिलेगा अब न्यूटन भाई का तीसरा सब्सक्राइब करते हैं एक्जामपल के तौर पे गुबारा उसको आपने हवा से भरा फिर उसको छोड़ दिया तो गैस नीचे आएगी और उपर आपका गुबारा चला जाएगा आप किसी दिवार पर हिट करोगे तो आपको भी चोट लगेगी क्योंकि उस दिवार ने सब्सक्राइब करें तो आप जब फुटबॉल को किक मारते हो ठीक है तो वह आगे की साइट जाता है और आपकी जो पाओ है उस पर भी चोट लग जाती है कर आपने सही टेक्निक से नहीं मारा है किस्विमिंग आप पानी को पीछे के तरफ दकेलते हो पानी आपको आगे क तरफ धकेलता है तो न्यूटन भाई का थर्ड लौ है इसके बाद अगर हम नेक्स्ट टॉपिक पढ़ें तो सबसे पहले हम एक्सिस और प्लेन पढ़ेंगे ठीक है यह भली एक्सिस और प्लेन के कंजेप्ट को समझ लिया तो आपको बहुत ज्यादा आसानी रहेगी मोमे से होती है इसको हम यह पर बहुत अच्छे से देखते हैं तो सबसे पहले अगरबन बात करते हैं एक्सिस क्या होती है तो एक्सिस एक बिसिकली इमेजनरी स्ट्रेट लाइन है आराउंड वीच एन ऑब्जेक्ट रोटेट ठीक है इस एक्सिस के अराउंड ही कोई भी ऑब् सब्हस्ट थीकी तरीके एक्सिस रहेगी और थीं तरेके प्लेइन रहें तो यहाँ पर आप इमेज में देखते पर चलिएगा सगेटेल एक्सिस यहाँ पर मैने आपको देखने को मिल रही है इस यह पास करती हो रिजॉन्टली फ्रॉम दे प्रोस्टेर्यर एंड एंटेर यह प्रोस्टेरियर और इंटेरियर क्या होता है यह मैं आपको बताऊंगा है ना फ्रंट और बेक को यह प्रोस्टेरियर और बोलता है तो होरिजोंटली निकलती है आपके फ्रंट और बेक से हैं दोनों को भेदते हुए यह निकलती है और यहां पर आप देख सकते हो यह है आपका सेगेटियल प्लेन और पीछे की साइड आपको देख रहा है ट्रंसवर्स प्लेन यू है तोनों के इंटर सेक्शन पे से यह सेगेटियल एक्सिस निकलती है इसको आप जितना मन में इमेजिन करोगे उतना ही समझना आसान रहेग ठीक है और ड्रो करके भी देख लेना प्लेन मतलब एक शीट ऑफ पेपर आप समझ सकते हो ठीक है जबकि जो एक्सिस है वह एक स्ट्रेट लाइन है तो सेगेटियल एक्सिस कहां से निकलेगी यह निकलेगी बाई सब इंटर सेक्शन और सेगेटियल प्लेन ट्रांसवर्स यह यह और शोल्डर से निकलके यह भाहर हो रही है तो इससक्षिस क्या होती है यह पास करती है हो रिजॉंटली फ्रॉम लेफ्ट wreck गई ति जो आपकी frontal axis है वो left से right के side जाएगी and is formed by the intersection of frontal and transverse plane तो आप देख लो बाई frontal plane मतलब यह वाला transverse plane मतलब यह वाला तो दोनों के intersection से frontal axis pass होती है then next आजाता आपके पास vertical axis तो vertical axis आप देख सकते हैं आपर का है तो vertical axis जो आपकी है वो आपको देखने को मिलेगी passes vertically from interior to superior and is formed by the intersection of sagatial and frontal plane तो यह वर्टिकल एक्सिस को अपन ने क्या बोल दिया है longitudinal axis तो longitudinal axis कहां से पास हो रही है intersection of the sagatial plane and frontal plane तो दोनों का intersection जो है वहां से पास हो रही है vertical axis तो मन में आपको imagine करना पड़ेगा then plane और उसके application अकर हम देखते हैं तो plane जैसा मैं आपको बताया था एक imaginary surface या फिर आप imagine कर सकते हो कि imaginary sheet of paper है जो कि divide कर देती body को equal parts में तीन plane समय देखने को यह पर मिलता है पहला आजाता है आपका sagatial plane तो sagatial plane कहां हो क्या करता है आपकी body को right और left में divide कर देता है जैसे यहां पर आप देख सकते हो है ना तो यह जो blue वाला plane है blue वाला plane है वो क्या कर रहा है पिल्कुल मेरे body के बीचों बीच से निकलेगा और left side of the body right side of the body इस तरह से डिवाइट करतेगा इस वाले में भी दिखा देता हूं यहां से तीनों plane बहुत ही आपको आसानी से समझ में आ जाएंगे sagatial plane क्या होगा आपकी body को दो parts में divide कर देगा left and right horizontal plane आपकी body को upper and lower में कर देगा frontal आपकी body को front part और back part में divide कर देगा पस इतना ही आपको ध्यान रखना है अब इससे क्या होगा moment समझने में बहुत आसान रहेगा ठीक है तो segetal plane मतलब left right horizontal plane up down और frontal plane front end back part में आपकी body को divide करता है ठीक तो यह frontal plane हो गया तो frontal plane क्या करेगा आपकी body को divide कर देगा front और back में तो जो पिंक कलर का यह आपको frontal plane देखने को मिलेगा वही पर horizontal plane यह जो green वाला है यह horizontal plane है तेन अब आजाते हैं अपने पास types of body moment कौन कौन से body moments होते हैं ठीक है तो total यह 8 moments हमें पढ़ना है syllabus के अंदर पहला जाता है abduction abduction क्या होता है moment in which moving body part move away from the midline of the body ठीक है तो यह midline है body की और इससे जब अवे जाएगा हमारा हाथ ठीक है तो side में जब आप sideways moment करते हो और away from the body जाते हो तो इसी काम क्या बोलते हैं abduction बोलते हैं तो abd इसका short trick भी यहीं के abd abd willyars abd willyars क्या करता है 360 मारता है यह यह सूरिक उमार यादा हो ठीक है हाला कि SKY नहीं है पर abd से याद रखना है में तो abd willyars 360 degree मारता है मतलब आपको 360 जाना है उपर की साइट जाना है away from the midline जाना है तो जब आप away from the midline जाओगे तो जाएगा abduction कहां पर यहोगा frontal plane और सेगेटल एक्सेस ठीक है frontal plane मतलब जो आपकी बॉड़ी को front और back में डिवाइट कर रहा है ठीक example हो जाएगा moving of hand sideways ठीक है sideways में जब आप move कर रहे होगे abduction इसी का मेले में बिछड़ा भाई कौन सा हो जाएगा reduction में क्या होता है कि जब movement आपका होता है कैसे जब आप नीचे के साइड आते हो ना add करना है तो example इसको भी याद कर दें कि टेकनिक मेरी ऐसी है या ना कि पहले जब आप आपके हाथ यूँ थे ठीक है तब आपने अपनी कमर को मेजर किया है ना for example 30 cm आई फिर आपके दोनों हाथ पी एड हो गया तो फिर अब एडिशन हो गया तो क्या होगा अब वापिस आपने नापा इंचे टेप से पूरा हाथ और कमर तो आप आ गया 40 cm तो एड मतलब आपके हाथ नीची के साइड आ रहे है तो आपोजिट है अगला जाएगा अपने पास फलेक्शन ठीक होता है और जब एंगल डिक्रीज होता है between the bone of the joint ठीक है अब जब यह तो इस वाले प्रम तो चेस्ट आएंगे तो इस वाले मुमेंट को मिया बोलेंगे फ्लेक्शन जबकि जब यह अवे फोंड़ चेस्ट जाएंगे ना तो एक मोमेंट हो रहा ही है एक मोमेंट हो रहा ही है तो जब टूर्स दा चेस्ट फ्लेक्शन अवे फ्रॉम दे चेस्ट अगर आप जाओगे यह ना या फिर आपका इंगल इंक्रीज होगा तो इसको लेंगे तो सरकम्डक्शन एक ऐसा मुमेंट है और इसके अंदर क्या होता है रिलेटिव ली इस्टेशनरी वाइल अधर एंड डिसक्राइब से सरकल तो एक एंड इस्टेशनरी रहेगा जबकि दूसरा एंड क्या होगा सरकल बनाएगा ठीक है जैसे मैं यूं यूं करता हू ठीक है तो यह वाला एंड मेरा इस्टेशनरी यह लेकिन यह वाला जो एंड हो मूव कर रहा है तो सरकम्डक्शन में एक एंड इस्टेशनरी रहेगा दूसरा एंड मूव करेगा अब बेसिकली यहां पर कॉम्बो आपको देखने को मिल सकता है फ्लेक्शन एक्सटेंशन सकता है तो याद रखना कि एसा कौन सा मूवमेंट है जिसके अंदर आपको कॉम्बो ओफर देखने को में लगा इन चारों का तो सरकम्डक्शन है एक्जाम्पल है सरकम्डक्शन अकर से शोल्डर डूरिंग देग्जीक्यूशन ऑफ क्रिकेट बॉल जब आप क्रिकेट ब बोंन देखे थे लोंगि टूडनल एक्सेस ऑफ आपनल देखे थे लाउ works of मूолें आप लोगेंट डीजाते हैं इस्वलिवमें पोलते हैं एक्सटॉर्न रोटेशन का है इंतर्नों रोटेशन रोटेशन मे क्यो हो गा हुगा आप त्वर्स जैसे हैं अब्स picture कर रहा है towards the midline of the body आना internal away from the midline जाना external rotation then last हो जाता है pronation and supination तो prone मतलब होता है lying face down ठीक है जैसे यहां पर आप देख रहे हो आप जब कोवीड हो था तो आपने देखा होगा ना कोवीड 19 के दोरान कि यहां पर prone position में लेटने के लिए बोला जाता था जब oxygen की कमी होती थे ना तो मतलब पेट के बल लेटना फेस को डाउन रखना और supine position मतलब फेस को उपर रखना तो यह जो प्रोनेशन रहता है इसमें क्या होता है it is basically pronation at the forearm is a rotational moment where hand and upper arm are turned inward to hand and upper arm are turned inward तो यह वाला जो moment है यह इसको बोलते प्रोनेशन ठीक है और ऐसे अगर प्रोनेशन फूट पर रहेगा तो जो आपके सोल रहेंगे वह क्या रहेंगे so the weight is born on the medial part of the food refers to turning of the soul outwards तो अपने सोल को बाहर की तरफ turn करना ठीक है आप pronation of the forearm याद रख लो जिससे भी काम हो जाएगा कि यूं करके rotate करना जबकि अगला आ जाएगा अपने पास supination of the forearm तो supine करना मतलब यह यह supine position और यह वाली prone position ठीक है supine prone तो जैसे इसमें उल्टा लेटर है इसमें सीधा है तो इसको आप supine और prone से relate कर सकते हो यहाँ पर image देख लेना supine मतलब यह prone मतलब यह बढ़ते अब हम आगे और कुछ mcqs को देख लेते हैं कि which of the following is the study of system of information related to motion तो अभी हमने देखा था काइंजियोलोजी बायो मेकैनिक्स प्ले करता है क्रूशल रोल किसकिस में इंजरी को prevent करने में और performance की enhancement में तो option d that is both a and b understanding proper sports and exercise moments will allow the participants to be more dash for long term efficient technically sound good habits to all of these is right answer होगा coaches should make use of the methods of dash biomechanics analysis in their everyday practice to produce changes to quality का यहां पर ध्यान रखना पड़ेगा तो it is the qualitative analysis then sophisticated sports equipment gives advantage to athletes हम तो elite और recreational जहां पर भी इस तरह का option देखे तो दो नहीं लगा जाना sophisticated sports equipment मतलब जो कि बहुत ज्यादा आप बोल सकते हूं कि rich sports equipment सेना बहुत scientifically designed equipment से तो यह आपको recreation करने मदद करेंगे और proper exercise करने में मदद करेंगे ना इस टाइप of women takes place when the angle decrease मैं आपको बताया था angle decrease हो रहा है तो angle जब decrease होता है तो उसको बोलते है flexion angle increase होता है तो उसको बोलते है extension नेक्स प्रशने अपने पास which is not the importance of biomechanics तो गर आप option number c देखोगे to understand the physiology of human body यह काम होता है anatomica नकि बाइव मेकानिक्स का नेक्स प्रशने newton भाई के second law पर निकोर किस नाम से जानते हैं तो उसको law of acceleration के नाम से जानते हैं next question है match the following करना है तो flexion में decrease in angle extension increase in angle a b d मतलब away from the midline of the body a d d adduction मतलब towards the midline of the body next question है bending of elbow whenever hand is going towards the chest flexion away from the chest extension opening of sidewise hand away from the body अवे जा रहे हो a b d तो option abduction कुछ important questions के what do you mean by biomechanics तीन important applications आपको बतानी है आप उमीध है आराम से बता सकते हैं यहना आप नोंने देख लिया इसको and discuss in detail any two types of moment आज तरह के moment देखें flexion extension and circumduction किसी भी दो को आपको explain करना है तो यह था अपना 8 number का चैनल नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अर्पित और आज के इस वीडियो के अंदर हम physical education की 9th unit psychology and sports को देखने वाले तो दोस्ता आप देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के कैसे उनको manage किया जाए and then फिर हम देखेंगे एक नए topic को जो किये team cohesion and sports तो पहला आपने पास आ जाता है definition and importance of psychology in physical education तो यह दो कोई जो psychology शब्द देना इसको एक Greek शब्द psyche से derived किया गया है जिसका मतलब होता है soul मतलब आत्मा और logos का मतलब होता है एक scientific study तो अगर हम दोनों को combine करें तो psychology is basically scientific study of soul अब यार soul मतलब होती है आपकी आत्मा लेकिन अगर आपने आज की तारिक में देखा होगा तो हम psychology का मतलब मानते दिमाग तो और कहीं ने कहीं जो हमारी soul है वो mind से ही connected है तो at the end of the day is definition को improve किया गया और now psychology is basically this science of mind ठीक है तो मनो विज्ञान इसको हिंदी में बोलते हैं और क्या आपकी दिमाग में चल रहा है याना कैसे उसको और बहतर बनाए जा सकता है यह सब हम psychology के अंदर देखते हैं तो various psychologists ने और बहुत सारी definitions दी है अपने अपने तरीके से इसको define किया है तो वो हम देख लेते हैं आप exam में सीधे इन में से कोई भी एक sociologist को यह psychologist को quote कर सकते हो ठीक है जैसे अगर हम सबसे पहले देखें W.B. Pillsbury and J.B. Watson की definition को तो उन्होंने बोलाई कि psychology एक प्रकार का science है of human behavior तब किसी भी human की behavior को देखते हैं और उसी के study को यहां पर psychology का आ गया है जबकि जो वुट्स वर्थ हैं इन्होंने बोला है भाई सब psychology deals करता है with the activity of individual in relation to the environment कि कैसे वो अपने आस पास के environment से deal कर रहा है उसी के study को यहां पर क्या बोला गया है psychology बोला गया है इसके बाद ऑक्सफोर डिशनरी के अंदर से अगर आप इसकी definition खोल के देखोगे तो यहां पर आप पाऊगे कि scientific study होती किसी भी human के mind की उसी कौम यहां पर क्या बोलते है psychology बोलते हैं और क्रों क्रों ने डेफिनेशन दिये जिसमें उन्होंने बोलाई कि human behavior और human relationship की study को ही psychology का जाता है तो एक्जाम में आप इन में से किसी भी definition को कोट कर सकते हो ना सारी याद नहीं रखनी है इसके बाद देख लेते क्या importance होता है तो किसी व्यक्ति का performance improve होता है गर उसको अपने दिमाग की समझ है उसकी mental health प्रॉपर है वह लोगों की behavior को समझ पाता है मुवमेंट होंगे और जादा बहतर हो जाएंगे अब देख लेते हैं अब देख लेते हैं उनकी problems और कैसे उसको manage किया जाए तो एडॉलेसंस जो है वह बहुत important stage development की because इसके अंदर हमारी body के अंदर बहुत सारे important physical developments होते हैं यह जो term adolescence इसको डिराइब किया गया एक लेटिन शब्द adolescise and इसका मतलब होता है to grow to maturity है ना तो maturity तक grow करना basically एक period है which fills the gap between childhood and adulthood ठीक है तो एक बच्चा जो रहता है ना उसको बच्चा कब बहुत सरे वेक्ति या बच्चे जो है वह उसी एज में अभी होंगे तो क्या-क्यार हमारी problems रहती है adolescence की तो पहले आ जाता है behavioral concern है ना बहुत आसानी से जो आपका behavior है वो change हो जाता है ठीक है school में गए अलग behavior है lunch में अलग behavior हो गया then school चुट्थे जब अलग behavior घर आया अलग behavior कोचिंग अलग behavior तो behavioral concerns देखने को मिलते हैं emotional concerns देखने को मिलते हैं क्योंकि आपकी बॉड़ी grow रही होती है या ना और आप बहुत सरे नए लोगों से मिलते हो समझ maturity सब आपकी develop हो रही होती तो emotional भी बहुत सरे concerns रहते हैं moral concerns ना moral मतलब होता है कि एक किसी भी व्यक्ति का अपना खुद का take on किसी भी situation कि वो सही है या गलत तो इसी को morality बोलते हैं morality is basically सही और गलत की समझ तो इस age में सही और गलत की समझ इतने आसानी से नहीं हो पाती है कि कौन व्यक्ति सही है कौन गलत है social concerns है ना लोगों से मिलना जुलना इस्कूल में हैं मेरे दोस्त नहीं बन पा रहे हैं या बहुत जादा दोस्त बन गए हैं लड़के दोस्त नहीं बन पा रहे हैं तो यह सब social concerns है कर्येर को लेकर uncertainty भाया दसवी के बाद कौन सा सब्जेक लो भाकी की कों सा स्ट्रीम चुनूं इंजिनरिंग करूं चुन करूं मैडीकल करूं क्या करूं करूं तो करीयर की पीटी करना तो सब एंके शोशल भीएवेर है इटिंग डिसॉडर है ना जंक फूट में ज्यादा फोकस होता है तिन एकसरसाइस को ना करना क्रूप कोहेशन है ना मतलब एक क्रूप में रहनी के भावना ना होना कि नहीं मैं ही अपनीच भगवान है ना मैं ही सब कुछ कर लूँगा तो यह सारी कुछ बहुत कॉमन प्रॉब्लम से और प्रॉब्लम से अगर हम देखें तो लो सेल्फ एस्टीम ठीक है तो लो सेल्फ मतलब खुद पर कॉंफिडेंस नहीं होना डिप्रेशन हो जाना क्रिमिनल और इस तरीक एक्टिविटीज में लिप्त होना हना ड्रग अब्यूस हमने देख रहा प्री मेरिटियल सेक्स यह इसी प्रॉब्लम है जो कि इंडिया में तो कम है लेकिन अगर आप विदेशों मे इसकी प्रॉब्लम बहुत ज्यादा महां पर है तो अब इसको मेंचन कर सकते हो इंडिया में प्रॉब्लम कम है क्योंकि बच्चे जनरली घर पे रहते हैं और अपना अपार्टमेंट लेकर नहीं रहने लग जाते हैं 15-16 साल की उमरें से हैं आगे अगर वह करियर में जैसे 30-30 साल की उमरें में उनकी जॉब लग गई शादी हो गई फिर वह बले अलग रह सकते हैं अपने भारत में शादी से बहले तो बच्चे माबाब के साथ यह रहते हैं इसकी बाद मेनेजमेंट कैसे किया जाए यार इतनी सारी प्रॉब्लम समने देखी पहला है भाई सिंप यह बाद रखना पड़ेगा घर पर लड़ाई जगड़ा होगा तो भाई बच्चा भी उसकूल में जाके लड़ाई जगड़ा करेगा हेल्दी एट्मॉस्फियर हो में स्कूल ठीक है सेकेंड जो स्टेप रहती है तो स्कूल में टीचर उन सभी को अच्छा वेवार करना पड़ेगा प्रॉपर नॉलेज यहां पर हो एडॉलेशन साइकलोजी की उनको बताए जाए यह सारी प्रोब्लम सोती है इससे डील किया जाए सेक्स एजुकेशन दी जाए तकि बच्चे कम उम्र में कोई गलती ने कर दें चैनलाइजेशन ऑफ देनरजी राइट डिरेक् ने कर सकता है तो सारी चीजों पर द्यान दिया जाए अब आ जाते हैं लास्ट टॉपिक जो कि टीम कोहेजन इस्पोर्ट बहुत इंपोर्टेंट है यह साइकल में आपको बताएं तीम कोहेजन इसका मतलब क्या होता है इसका मतलब होता है कि एक ग्रूप में रहना और बनाएं almost दोनी तो अभी अभी आए क्योंकि पंड्या उट हो गया था तो यहां पर है ना वह क्या कर देता है दो तिन बॉल डॉट कहल लेता है कि अगले अगर में विराट को लिगा स्ट्राइक देंगे तो यह मैच जिताएगा ठीक है तो यह सब क्या हो गए यह सब एक टी सब्सक्राइब करते हैं कितने अच्छे से टीम काम कर पाती है एंड यह क्रूशल रहता है और स्पोर्ट्स टीम तूब इसको होना है तो किसी भी स्पोर्ट्स को कोहेशन लेकर चलना पड़ेगा एक साथ ग्लूड रहना पड़ेगा जैसे आपने देखाऊगा चैन्नाई सूपर किंग्स मुंबा इंजन क्यों इतनी सक्सेस्फुल टीम से क्योंकि भले यहां पर कोई इस्टेंड आउट पर्फॉर्मेंस नहीं रहता है जैसे आपने देखाऊगा आरसी में में एबीडी विलियर्स क्रिस गेल अपने विराट कोली यह स्टेंड आउट पर्फॉर्मर्स है ठीक है यही अकेले में जिता जाते हैं लेकिन आरसी भी हो गया लेकिन अपना जो एमाई हो गया सी एसके हो गया उसमें कोई इसा नहीं हो गया और बह आप इंप्रूव कर सकते हैं टीम के कोहिजन को तो पहला है टीम के कॉमन गोल्स बनाओ इंडिविजूल को उनके टास्क का साइन कर दो फीडबेक को समझो लिसन टू एथलीट्स फीडबेक ना उनको फीडबेक दो भी और उनके फीडबेक लो भी एक साथ काम किया जाए अगर कोई पॉस्टिव परफोर्मेंस कर रहा है तो इंप्रूमेंट को रिकोगनाइज करो कि यार पिछले में सब की बार तो अच्छा खेल रहा है यह खेल रही है तेन उसके बाद इस्टेबिशन एंवर्मेंट फॉर सक्सेस पाइस सेटिंग एक्सपेक्टेशन और प्र तो यह सब बताए जाए लोगों को तो टीम कोईजन बढ़ेगा बढ़ते बागे कुछ इंपॉर्टेंट को देख लेते हैं इन दर चाइल्डूट इंडिविज्विज्व बिहेवियर इस मोस्त इंफ्लूएंस पाए किस से इंफ्लूएंस होता है मैं आपको बताया था फ इस देगेप बिविन डिस अबिलेटी एंपरेशन अगर ऐसा रहेगा तो फ्रस्टेट तो हो गई सही कि लाडी विजव फॉलिंग फेक्टर सेल्स इंप्रूइंग तो टीम को एक साथ लाना है तो सेट टीम गोल्स इंडिविज्व गोल्स रिवाड करो यह पनने देख ल साइकी और लोजी से मिलकर बना है इस्टडी ओफ सोल इस्टडी ओफ माइन जब आप इसको अप्लाए करते हो स्पोर्ट के फिल्म है तो यह हो जाती है स्पोर्ट साइकलोजी ठेक कुछ प्रॉब्लम जो के डॉलेसंस फेस करते हैं यह अपन ने चार्ट के तुरू देखा हो सकते हैं उनका जो पीरियड वाला साइकल हो भी कर सकता है तो यह सारे अंडेजारेबल एफेक्ट है अगर इसको प्रॉपर्ली टाइम से मैनेज नहीं किया जाता है तो एक कोशन इसको आपको सौल करना है कि आदित्य कांसलर है स्कूल एक्स का उत्तरपदेश में और प् इसको करनी चाहिए टीचर सब्सक्राइब तो पूछा इसमें ही गया है कि प्रॉब्लम कौन सी और कैसे उसको मैंनेज किया जाए तो आपको यह पर लिखना है तो कॉमेंट बॉक्स में लिखना आपके अंसर को मैं चेक करेंगा नमस्कार दोस्तों मेरा नाम एर्पित और आज किस वीडियो के अंदर हम फिजिकल एडुकेशन के 10 चैप्टर ट्रेणिंग एंड डूपिंग इन स्पोर्स को देखने वाले हैं तो दोस्ता हम देखते रहे इस वीडियो को और इस वीडियो के अंदर हम बहुत कमाल नमाल कोशन को मिया पर सॉल करने वाले हैं तो आज के इस ताइम में गरम देखें तो कॉंपेटिशन हर एक फिल में इंक्रीज हो गया है बले वह स्पोर्स हो एडूकेशन हो करियर हो कुछ भी हो और इस कॉंपेटिशन से कूपप करने के लिए मौडर्न साइंटिफिक ट्रेनिंग के आप अवश्रकता है तो यह जो मौ बस्त क्रिकेट के मैदाद में जाते थे लेकिन आज कल यह बहुत कम केसे में देखने को मिलता है कि लाड़ी बहुत स्ट्रेनिंग रजीम को फॉलो करते हैं स्ट्रिक डाइट को फॉलो करते हैं तब ही वो इतना बेस्ट परफॉर्फॉमेंस अपना दे पाते हैं नो यही रेसएं से क्या होता है प्रोपर ट्रेनिंग डिवर्फिस को यहाँ पर र centralized किया जाता है एंड ड्रेणिंग सकते ह्पाने को भी बहुत सबस्तल्य हैं उस्याजरे को बहुत को फॉट लिधान को कि चैनं alarm रिड़े सकते हैं यह तक शोट रिप्रिपार करते हैं यूमन से लिखना तो मैं पहले सकाइब करके देख लेता हूं ताकि लिख पाहूं याया आपके प्रका की ट्रेनिक होती है नौ ट्रेनिंग जो रहती है क्या होती है इसे पॉर्ट्समें training sports specific training जैसे football अगर किसो को हिलना है तो football वाली trainings करनी पड़ेगी periodization है ना मतलब एक interval के बार training करना nutritional advice फहुत important रहती है mental physiological psychological यह सारी fitness को यहां पर ensure किया जाता है training के माधियम से अब अगर हम training को चार पार्ट्स में डिवाइट करें तो पहली होती conditioning training conditioning training में क्या होता है आपकी strength endurance और flexibility की training होती है कि किसे भी व्यक्ति का पहले strength और endurance बढ़ाए जाए तो जैसे को cricket खेलना है भाई लंबे-लंबे चक्के माड़ना है तो strength होनी जरूरी है और endurance होना जरूरी है ताकि रन दौड सके तेन training of technique फिर उसको यह techniques है इनको यह सीखते हैं फिर training of tactics हैना कि कैसे tactical preparation की जाए जैसे example के तौर पर आपने बहुत सारे अगर IPL teams के preparation को देखा हो है ना आजकल उनके YouTube चैनल पर ड़न जाता है तो वह क्या करते हैं कि आपको 30 ball पर 80 run बनाने 30 ball पर 7 run बनाने तेक है बिल्कुल मेच जैसा environment वहाँ पर create करने कोशिश करते हैं तो वह क्या एक प्रकार की tactical preparation है and then फिर आ जाती mental preparation भाई अगर किसी भी बड़े game को आपको केलना है तो mentally you need to be very strong आपको mentally strong होना पड़े का तभी आप उस बड़े game को approach कर पाएंगे अब अगर हम principles और sports training के बाद करें तो यार कुछ principles को अपनाया जाता है ताकि और specific way में training की जा सके और एकदम highest performance को निकाल सके है ठीक सो अब आजकल की जो training है इसके अंदर जैसा मैंने बोला कि इसमें certain technicalities involved रहती है तो हम चाहते हैं कि यार एकदम best possible way में हम preparation यह पर करें तो क्या-क्या वह principles रहते हैं तो यह total आपको principles देखने को मिलेंगे इनको हम एक एक करके और detail में देखते हैं ठीक है तो इतने सारे principles हैं हादे कि नाम से में बहुत सारी चीज़ें तो clear हो जाएंगी जैसा पहला principle of continuity continuity मतलब क्या हो गया कि regular training करना बिना किसी break के तो अब सिंस यह continuous process है तो इसके अंदर हम वैसे तो intervals नहीं लेंगे बाइचान सकर लेना पड़ा तो पहले से वो प्लान रहेगा कि हां मैं एक घंटे continuous exercise करूंगा फिर interval लूँगा एकदम हर दो-दो-पांच-पांच मिट के बाद आप ब्रेक नहीं लेंगे ठीक है तो यह इंपोर्टेंट है यह चीज़ को आपको मतलब दिमांग में रखना पड़ेगा कि only an uninterrupted training can lead to a desired performance ठीक है तो आपको बिल्कुल uninterrupted training करनी पड़ेगी ऐसा नहीं होगा कि तीन दिन training करी एक हपते की छुटी तो यह continuity में नहीं काउंट होगा फिर आ जाता है principle of individual differences तो यार देखो यह इस concept पर रिलाई करता है कि हर एक individual की अपनी अलग quality है अलग capability है और उसके इसको train किया जाए जैसे example के तौर पर क्रिस गेल भाई सब तेज दौर नहीं सकता लेकिन भाई वह ऐसे चक्का मार सकता है कि वह खड़े-खड़े मतलब चक्का लगा देता है ना कुछ उसको फूटबर करने की जरूत नहीं है तो क्रिस गेल उसे सबसे train करेगा महीं पर अगर टेकनिकल प्लेयर विराट को ली तो वह अपनी स्ट्रेंथ से ज्यादा अपनी टेकनीक पे फोकस करेगा ना कि मैं कैसे टेकनीक से चक्का मार पाऊं तो यह प्रिंसेपल ऑफ मैक्रो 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 इस तरह के साइकल्स बना ली जाते हैं तो इनको आप याद रखना एक्जाम में आ सकता है कि प्रिंसेपल साइकल सेटी को बताएं तो इसमें आपको यह तीन तरह के साइकल बताना है मैक्रो साइकल यह शॉर्टेश साइकल रहता है जिसमें आप तीन भी करनी है तो macro cycle यहां पर बनाना पड़ेगा तो इसमें यही है कि आप धीरे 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 अपने load को बढ़ाए आपको अपने आपको overload करना पड़ेगा तब ही जाके आपकी डंबल्स को उठाना है जिससे आपकी क्या होगी मसल्स की जो बढ़ेगी क्योंकि लोट चुड भी अगर आप रोज जाके पांच की लोग करना पड़ेगा नहीं पांच नहीं दस उठाना पड़ेगा तो प्रिंसिपल प्रोग्रेशन ओफ लोड भी एक तरस ही कि धिरे धिरे आप अपने को बढ़ा ठीक है यसा नहीं कि पांच का उठाके डारेक्ट का डंबल उठा लिएकर ओवर लोड करना है तो इससे तो आपको इंजिरी हो जाएगी तो इसलिए प्रिंसिपल ऑफ रोग्रेशन ओफ लोड को अपनाना है कि धिरे-धिरे ना पांच के बाद साड़े साथ दस बारा इस तरह से अपने वेट को आपको इंग्रीश करना है यह तो इससे थोड़ना होगा कि मैं विराठ को ली टू पॉइंट बन जाओंगा उसके लिए मुझे अपने आपको एक्टिवली इंवाल करना पड़ेगा मुझे को तीन गुनी मेहनत करने पड़ेगी लॉफ र यह रहना पड़ेगा ततपर रहना पड़ेगा पांच बजूट के बुला ले चलो वहिया केलने तो एक्टिव इंवल्मेंट आपको रखना जरूरी है अब रोज जिम में जाके एक ही एक एक कर लोगे तो क्या होगा एक पार डिवलप हो जाएगा लेकिन उसकी भी एक मसल हाथ में ही 15 तो पड़िकी मसल संटी यहां पर लग मसल्स यहां फोरांस के लग मसल पाइस रिएप्स ट्राइफ सेट्व पहुत जीजह रहती हैं तो अब एक तसरी कि एक कि आपका यह नहीं उपका पाए तो इसलिए आपको यह डny नBye-dum-roni जो आपकी ट्रेनर जो रहेगा या फिर आपका ट्रेनिंग डिजाइन है इस मस्स इंकॉर्परेट वेराइटी बहुत सारी वेराइटी उसमें होनी चाहिए डिफरेंट डिफरेंट एक्सराइज और ड्रिल्स का पर इस्तेमाल कर सकते हैं तो यहां पर बोला जाता है कि भाई प्रेक्टिस मेंग समें पर्फेक्ट एंड फर्दर वर्किंग उन पर्टिकॉलर मसल और फिटनेस कंपोनेंट विल प्रिडॉमिन की डेवलप डेट पार्ट तो इसलिए आपने देखा होगा जिम में क्या होता है हम इस्पेसिफिक दिन डिसाइट कर देते हैं कि मंडे को म इसलिए प्रिसेप्स करूंगा वेडनेस डेको शोल्डर करूंगा थर्ज़ी के एब गाव फ्राइड ऑंग लगां संदे को में शट्रॉक्स कि लिआ लगा लोंग संदे निकां चुट्य को वहां पर आप टार्गेट करो इसके बाद नेक्स आजाता है प्रिंसिपल ऑफ जन्रल एन स्पेसिफिक प्रिपरेशन तो जन्रल प्रिपरेशन तो करनी है जैसे कोई भी एथलीट है क्रिकेट प्लेयर है तो आपने देखा होगा पहले मैच के पहले थोड़ा फूड़ भी खेल लेता है थोड़ी रनिंग प्रिंसिपल और कोलिंग डाउन बहुत इंप्रिंट एना वार्म अप करने से क्या होगा कि आपकी बॉड़ी एक्टिव हो जाएगी और कूल डाउन होने से आपकी बॉड़ी रेलेक्स हो जाएगी अब इसको और अच्छे से देखते हैं वार्म अप से सीधा कोश्चन भी बहुत ज्यदा इसेंचलिया किसी भी कॉमपेटिशन के पहले क्योंकि एक बॉड़ी को फिजयोलोजिकली और साइकलोजिकली थीक है तो फिजीकली और सालोगी कली दोनों तरीके से प्रिपर कर देता तो प्यूब्लों सब्सक्राइब अर बिल्कुल जेनरल रहता है बीश stretching तो यह सब चीजह हैं जिससे आप warm-up कर सकते हूं मतलब होता है cooling down और यह आप session के खतम होने के बाद करते हो जैसे ठंडे पानी में ना लेना बरफ आइस पात कर लेना तो यह सब किसी भी काम को बिल्कुल minimum possible effort में किया जा सके ठीक है जैसे एक्जामपल के तौर पर क्रिकेट के हम बात करें ठीक है तो पांस दिन तक खिलाडियों को खेलता है तो अब एक खिलाड़ी को हम बिल्कुल दोडाते रहेंगे दोडाते रहेंगे ना भाई तो अभी मां फिल्टि तो जितना amount of work एक व्यक्ति करता है उसको लोड बोलता है and it is the psychological and physiological demand put on the body parts through motor stimuli resulting in improvement and maintenance तो वही मैंने जैसा बोला कि जितना आप शुरू में ट्रेनिंग के ताइम पर अपनी बॉड़ी को लोड दोगे उतना ही जादा आपकी बॉड़ी उस चीज से एडप्ट हो जाएगी और फिर उतना ही बहतर आपको performance देखने को मिलेगा so sports training consists of various physical exercises हैना क्योंकि जब आप training करते हो तो बहुत सारी physical exercise होती है और उससे आपकी बॉड़ी को load मिलता है तो अभी जो overload ही क्या होता है तो training के दोरान जो sports person है वो क्या करता है वो load देता है अपनी body को अपनी capacity के नुसार अ तो उसी को अपन क्या बोलते हैं उसी को overload बोलते हैं now though increased load does not affect the sportsman immediately है तो capacity से कर आप बहुत ज्यादा लोड उठा लोगे तो वो तो overload होई गया हो सकता है हाथ के आद आपको कोई दिक्कत ना हो लेकिन long time में शायद आपकी performance decrease हो जाए ना तो overload जैसे में आपको बताया था कि प्रिंसेपल आपको अपनाना है कि progressive load आपको रखना है ना कि एकदम से overload कर लेना है पांच किलो का डंबल उठाते हो रोज पचास किलो का उठा लोगे तो भाई injury हो जाएगी ठीक सो the important signs and symptoms of overload क्या हो जल्दी थकरे हो performance में decline आ रहा है आपका खेल के प्रती बाइसा में इंट कर रहा हमें कल से हैना तो आपका motivation चला जाएगा sleep disorder हो सकता है खाने की भूख आपकी है खतम हो सकती है injuries हो सकती है सब overload के करनन होगा अब adaptation and training load ठीक अब यह क्या होता है so adaptation मतलब तो basic है कि आप adjust कर रहे है ना adjustment of physical and psychological function तो जैसे आपने देखा होगा इंडिया का मैच है ऑस्ट् चल जाती है ना इसा नहीं होता कि एक दिन पहले गई तो साथा दस दिन पहले जाती है ताकि महाँ पर जाकर adapt कर सेके उस condition में so adaptation to load results in the enhancement अगर आप पहली जाके महाँ पर adjust कर लेते अडिक कर लेते हैं तो कि performance क्या होती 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 है adaptation की जो process है वो डिमांड करती किसी भी sports person से कि अब उसको regularity training में रखनी पड़ेगी एंड जब भी कोई भी sports person exposed होता है नए और unfamiliar load से in a systematic plan वे तो adaptation वहाँ पर faster हो जाता है ठीक है तो आपने लेखा होगा जैसे इंडिया में अलग बॉल से cricket खिला जाता है है एस जी की बॉल से cricket खिलता है और और कुकू बरा की बॉल से cricket करवाई जाती है recovery बहुत important यार and recovery एक active component है है ना तो ठीकबरी में मतलब active component भी होता है जैसे post-workout walk इण passive component जैसे ठीरी पे ले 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 लेना तो types of recovery में पहला आ जाता till immediate recovery जैसे आपने exercise करी भाईसा फटाक से recover हो जाओ जैसे example के तोर पर आप running पे गए ना बहुत तेज आप तो बहुत तेज दोड़ने के बाद थोड़ा धीरे आप वॉक करें ताकि आप रिकवर हो सकते हैं एकदम रुक के सो ना जाएं एकदम बहुत तेज दोड़ के आके सो गए भाई साथ फेल हो जाएगा आपका सिस्टम थोड़ा सा इंवर्स रिकवरी बिट्वीन सेट्स ऑफ सेशन किया इफ वर्काउट्स अकर विदाउट एप्रूपीरेट रिकवरी इससे क्या होगा इन्टेविजल में इन पर पिर ली प्रिपेर एडवर्स टेंग सेशन तो अगर आप कॉन्सी के वर्काउट्स करे जा रहे हो लेकिन रिकवर नहीं हो रहे हो इसली बोला जाता ह अपने पास concept of doping और क्याइस के disadvantages हैं तो doping का concept सबसे बहले मैं आपको बता रहेता हूं तो जब भी athlete कोई band substances को use करता है ताकि उसकी performance एकदम से improve हो जाए उसी कम doping बोलते हैं example के तौर पर जाएगा drugs and steroids ठीक है तो से लोग क्या करते band substances band drugs को लेते हैं तकि उनकी performance एकदम बढ़ जाए जैसे olympics से बाइसाब रेस होने वाली है ऐसी drink पिली के भाई 10-15 इतनी तगड़ी energy आ गई कि क्या ही बताए ठकानी नहीं तो दूसरे लोगों को तो disadvantage होगा ना इससे अब concept क्या है doping एक शब्द है जिसको यूज किया जाता है sports के शेत्र में और यह बेसिकले एक unfair practice है यह इससे unfairly किसी की भी performance improve होती है तो जनरल वे में अगर अपन देखें तो doping एक यूज है performance enhancing substances का और ऐसे methods का जिससे कोई भी athlete क्या करता है अपनी performance को enhance कर लेता है यूज of drugs इसको unethical consider किया जाता है क्योंकि भाई सब unfair advantage दे रहा है किसी विवेक्ति को और क्यों यह unfair है क्यों सब नहीं खाएंगे इसको सब इसले नहीं खाएंगे क्योंकि बहुत dangerous होते हैं ठीक है तो अब एक व्यक्ति थोड़ा इत्ता रिस्क लेके खा क्या जाता है तो अने थिकल हो गया नहीं तो सही नहीं है प्रोइबिटेट सब्स्टेंस देखे एक्जाम में सीधा नहीं आएंगे लेकिन आप थोड़ा पढ़ सकते हैं इसको कि जैसे stimulants हो गया anabolic steroids हो गया बीटा टू डाइयूरेटिक्स कैफीन तो यह जनरली prohibited substances है कौन-कौन से method से जिससे डोपिंग के जाती है blood doping जीन डोपिंग और एक sample वाली डोपिंग तो इसको हम यह आपर देखेंगे तो यह सारे performance and enhancing substances है जैसे बीटा ब्लोकर्स हो गया डाइयूरेटिक्स हो गया तो इसको आप एजन एक्जामपल लिख सकते हो ना एक्जाम में डारेक्ट आप से नहीं पूछा गया कि भाई बीटा ब्लोकर्स क्या होता है यह साइन्स वाले बच्चों का काम है फिजिकल एजुकेशन में आपको इतना नहीं चाहिए चलिए सबसे बेले देखते हैं ब्लड डोपिंग क्या होता है तो इससे आप enhance कर देते हो किसी भी व्यक्ति के sports person की performance को by infusing oxygenated blood into the athlete before an event ठीक है जैसे for example 2 गंटे बाद मेरा मैच है फटाक से ब्लड डोपिंग करवा के आ गया तो इससे क्या होगा मेरे बॉड़ी के अंदर बहुत सारा oxygenated blood आ गया और वो oxygenated blood क्या करता है आपकी बॉड़ी को आपकी muscles को cells को tissues को energy provide करता है तो इससे increase हो जाएगा red blood cells के count में और higher oxygen carrying capacity हो जाएगी तो आपका endurance बढ़ जाएगा थको गए नहीं या तो यह कंडियो एडवांटेज हो गया तो यह थोड़ा पहले कर दिया जाता है मैच से और इसमें क्या करते है जीन्स को बदल देना तो भाई अगर आप जीन्स को बदल दोगे खिलाड़े को ऐसे जीन्स को आपने इंड़क्ट कर दिया जो कि बहुत ज्यादा efficient है जो थकान नहीं होती जिनको तो फिर महां से क्या हो सकता है महां से आपकी performance एकदम बढ़ जाएगी जो कि एक undue advantage है side effects क्या हो सकते है इसके hard failure हो सकता है cancer leukemia इना immune dysfunction immunity आपकी बिलकुल खतम हो सकती है तो इसलिए सब लो integrity और validity of samples collected during the doping control procedure तो क्या होता है athlete जो रहता है वो किसी भी competition से पहले उसके samples लिए जाते हैं अगर उस sample में यहां पर क्या कर दो कुछ घपला कर दो कि आपने जो substances पहले लिए हैं वो पकड़ ना पाए तो वो क्या हो जाएगा chemical या physical manipulation हो जाएगा अब doping को control कौन कौन से agency करती है एक तो है वाड़ा और रहके पजामा क्या नाड़ा ठीक है वाड़ा मतला world anti-doping agency और नाड़ा मतला national anti-doping agency कुछ prohibited substances और उनके side effects ठीक है डारेक लिए exam में शायद ना पूछा जाए लेकिन आपकी knowledge के साब से जैसे stimulants अगर आप consume करते हो तो insomnia नींद नहीं आने वाली समस्या हो सकती है central nervous system failure हो सकता है नार्कोटिक से क्या होगा loss of balance ना इसलिए बोलते है ना इसलिए ब्लड प्रेशर बढ़ सकता है बीटा ब्लॉकर से आपका endurance reduce हो सकता है लॉंग टम में चैना बलाइट्स बिनोइट्स इससे क्या हो सकता है concentration advantage of doping यह आपके सीधा syllabus में पॉइंट है तो इसको याद रखना एकने बहुत सरे pimples हो सकते है गंजापन हो सकता है जैसे हैं भाई को रहा है लिवर डेमेज हो सकता है premature closer of the growth center of the long bones which may result in stunt growth ना कोई भी वक्ति बोना रह सकता है aggression बढ़ सकता है अगर males में बात करें या ना तो breast tissue development then shrinking of the testicles importance है ना मतलब importance मतलब क्या होता है कि वो बच्चा पैदा करने लाए कि नो रहे reduction in the sperm production female से तो हो सकता है उनके voice deepen हो जाए लड़को जैसे आवाज हो जाए secession of the breast development ना breast आगे develop नहों पाए growth of hair on the face मुचे हो जाए abnormal menstrual cycles तो यह सारे gender specific effects हो सकते हैं डूपिंग के तो आप बिलकुल इस तरह से लिख आए है males and females को अलग-अलग segregate करके तो बहुत जाद माक्स आपको मिलने वाले हैं अब एक अपडेट दे देता हूं छोटा सा बहुत ही कमाल का अपडेट है कि यहां पर पहली बार an academy के इतियास में एक special price offer आया है मतलब जो कि 45% off आपको दे रहा है cbs a class 6 से 12 तक के सब्सक्रिप्शन में और यहां पर बहुत ही कमाल का offer है जिसमें आप एक दम इस्ट्रक्चर तैयारी कर सकते हैं अपनी exams की और यहां पर live test doubt solving then unlimited access to live and recorded classes से सब आपको देखने को मिलेगा और आपका काट हो चुका है 22 नोवेंबर से limited period offer है लिंक्स आपको description में मिल जाएंगे unlock code आप use करिएगा appdia 100 जिससे आपको maximum possible discount माँ पर मिल जाएगा अब आगे बढ़ते हैं देख लेते हैं कुछ प्रशनों को तो एल्कोहल दारू से क्या stimulate होता है आपका nervous system आपने देखा होगा बैलेंस भी गड़ जाता है तैन वुमें फो टेक टेक टेस्टेंट तो मेस्कुलाइन तो अगर इस्टुराइट से कोई महला रहती है तो एक्दम मुमें बैभ ऒाती है वह डिए बैभ टेक लोड़ ना को अपधा पर्फॉमेंस लोड़ ईक्लाइन पर्फॉर्मेंस लोड अपट्याइट अपडेट है तो ऑट को लोड़ बोलते हैं पनना देखे था सिधा सीधा सीधा सिधा ओफ व्लिफेमेंस अग्युंड दोपने बो वो मेल में होगा कि tumult form of NADA is national anti-doping agency option number D then WWARA की full form world anti-doping agency option number C taking off prohibited bend substances known as Doping option number C which is the short term activity carried out prior to any severe activity to use warm-up from warm-up आपसे विल्कुल prepare to जाते competition के लिए carried out after the severe activity is limbering down cooling down option number c कुछ प्रश्न overload क्या होता है अपने अल्रेडी देखा है adaptation क्या होता है recovery क्या होता है ठीक है तो सीधे सीधे प्रश्न है जो कि हमने अल्रेडी कवर कर लिया है एक practice question आपके लिए इसको आप जरूर सांसर कीजेगा explain करना है आपको meaning and concept of sports training शुरू में अपने देखा था sports training क्या उसका meaning होता है concepts होता types होता है तो इस सबको आप लिखना comment box में आपके answers को चेक करने वाला तो फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके कोई भी doubts हो सवाल या सुझाओ तो उसको आप जरूर से comment box में लिख दीजेगा तो दोस्तों हमारी चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा क्योंकि समय और भी ज्यादा मोटिवेशन मिलता आपके लिए वीडियो झाल